बुलिय गनेजी महराज कीज़, सावर्या सेठ कीज़, भगवत सल्भगवान कीज़, खाठो नरेश कीज़, राणी सती दादी कीज़, बीराबर जी दादी कीज़, बालाजी महराज कीज़, बावा भूत नाथ कीज़, श्री शुकदेव मुनी महराज कीज़, श्रीमत भागवत महा पुराणे कीज़, वरे नाम, अर्थ संधाना, रसाना, चंद सामपी, मंगला नमच करतारू, वंदिवानी विनायकू, नमो ब्रह्मान देवाय, गो ब्रह्मान हितायच, जगधीतायक्रिष्नाय, वंदिवानायकू, नमो ब्रह्मानू, जविललित कमला कोटिसं, नव नील अंबर धारिणी, शशिबदन कंज विलोचनी, शिरचंद्रिका मृदू हासिनी, आनन्द धन्गो विन्द मन्, मंदिर अनन्य निवासिनी, गन्ष्यामधन हित चांत की, गन्ष्यामधनाहिता मोरनी, जय जय श्री राधि, जय जय श्री राधि, जय जय श्री राधि, हरीयों नमों, पार्वती पते नमां, महादेव नमां, नुली क्रिश्न का नहीं याला लेकि, दो शब्द मैं कहूंगी, वो ही दो शब्द आपको दोहराने हैं, उसके आगे का नहीं गाना है, उसके आगे का आपको पता होगा, लेकिन आपको गाना नहीं हैं, जो दो शब्द मैं कहूंगी, वो ही दो शब्द आपको कहने हैं, हरी रामा हरी, हरी रामा, रामा रामा, हरी हरी, हरी रामा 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 रा हरे रामा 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 हरे हरे ख॥ हरे क्रिश्णा Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare हरे राम, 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 हरे राम Hare Rama, Rama Rama, Rama Rama, Hare Vare, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 कृष्मा खुष्मा, कृष्मा, कृष्मा खुर्डा अश्चार्वी त्मान तॉल्टाओं IRE HIND एधिन आए ने हमसे हो एधि बेंवे ृमqun कि एधि भुछिटि अरंगहिने निविरीड्огट मुद क्रिस्था जरे और हो एधिनद सविवे एधिन समस्त्व ओ आते हो एधिने तरिश्ट हुस्त vehicles एलएमोज चीटिक्ष में नहिए सरत सालिया एकसा शकृष्ण कृष्ण कृष्ण प्रीष्टा थाट हो आरे जो आरे जैडिया किष्टा रेहरे, अनि ё्रे राम,रे जैडिया हरे किष्णा, हरे किष्णा, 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 हरे, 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 हर अ्रमाराम। आपिए लुछी ुट्राइणिटों रिश्नाय। Hare Hare, O Hare Rama, Rama Rama Hare Hare Krishna, Hare Krishna, processed Krishna कृष कृष्त हरी हरी ठारी ठारी बारी हरी रामा ठारी रामा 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 रे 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Hare犯 रे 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 यह करते हैं और उस्ज माले पहले बताईए ने कल कौन कौन सी कथाई भरजी की कथा बक्ष राजा की कथा राजा बेन पतु राजा भक्त प्रहलाज चरिष्ट्रे बताई लिए जड़ की कथा गया जी कथा राजा प्रिंग्ष राजा बीक्षित और जड मुरत की कथा ब्रह्मा जी और नारज जी का वार्ता लाग प्रित्व हो गए और और किसकी अजामिल की कथा वेरी गूँ तो ये सारी कथाई हमने कल सुनी हमने प्रहलाज चरित्र सुना अब प्रहलाज जी की रक्षा करने के बाद भर्वान जी प्रहलाज जी के साथ बैठ कर बाते कर रहे हैं दोनों एक दूसरे से वारता लाप चर्चाएं कर रहे हैं तो प्रहलाद जी कहते हैं कि प्रभू ऐसे तो मैं पांच वर्ष का हूँ, लेकिन मेरा विवा पांच स्त्रियों के साथ हो चुका है, कौन है वो स्त्रिया, मुह माया रूपी स्त्रिया, भोग जादी होते हैं न, तो बुले, पांच स्त्रियों के साथ मेरा विवा हो गया है, और अब मैं चहा करनी इंसे चुटकारा नहीं पास करा भगवान कहते हैं भोगों से कभी तुरप्ती किसी की नहीं है कभी नहीं है कितने जन्वों से हम भोगों का उप habitat करते आ रहे हैं आज तक तुरप्ती हुई है भोजन करते हैं एक बार के लगता है पेट भर गया, अब इससे जादा नहीं खा सकते हैं, फिर दो-तीन गंडे बाद भूख लगती है, तो जीव को हमेशा स्वादिष्ट भोजन चाहिए, नेत्रों को हमेशा अच्छा द्रिश्ष चाहिए, यहां कोई ऐसा है जो कहीं बाहर अच्छी जगा घूम कर आजाए और फिर कहें रहे बहुत अच्छे-च्छे हमने नजारे देख लेए, अब कुछ भयानक दिखाओ, कोई सोचता है इसा, सब को हमेशा सामने अच्छा ही द्रिश्ष चाहिए, कानों को हमेशा मधुर संगीत चाहिए, नाक को हमेशा अच्छी सुगंद चा इन चीजों से कभी त्रिपती नहीं होती, अगर हम यह सोचेंगे कि बार बार कर लो, त्रिपती हो जाएगा, कई लोग यह सुझाओ देते हैं, कि किसी अगर चीज को छोड़ना है तो उसे इतनी बार कर लो, कि मन भर जाए उससे, ऐसा कभी नहीं होता, मन भरेगा वो जाना घर में मनती हो, कोई भी एक सब्जी, आलू, तो चली, अगर मैं आपको एक महिने तक, दिन में हम तीन बार जो भोजन होता है, तीन बार करते हैं, नाश्ता हुआ, धोपेर का भोजन, रात्री का भोजन, है ना, तो एक महिने तक दिन में तीन बार, तीनों समय आलू दोपेर के खाने में आलू राद के खाने में आलू एक महीने तक वो ही वो हर जगे मन भर जाएगा फिर उसको खाने का मन नहीं करेगा है न लेकिन माल लीजे एक महीने और मैंने आपको सबजी परोसी ही नहीं एक बार भी नहीं परोसी फिर एक महीने बाद वापस परोसी जा कुछ समय तक वो करने का मन नहीं करेगा लेकिन उसके बाद फिर इच्छा होगी तो भगवान कहते अगर किसी चीज से त्रिपती चाहिए उसे छोड़ना है तो उसका त्याग करना पड़ेगा क्योंकि त्याग करने में कहते कुछ ही दिन है जो आपकी परीक्षा ली जाती है अगर आप कोई भी भोजन छोड़ते हैं आप कोई आदत छोड़ते हैं कुछ दिन है जो आपको बड़ी तकलीफ होती है उस दिन आपको अपने उपर थोड़ा कंट्रोल रखना पड़ता है उसके बाद फिर आपको आदत पड़ जाती है फिर आपके सामने भी वो चीज़े रख दी जाए आपका मन नहीं करेगा लेकिन वो कुछ दिन है जो आपके परीक्षा के दिन होती है तो मन नहीं मानता तो वो कुछ दिन भगवान कहते है तुम्हें अपने उपर थोड़ा कंट्रोल रखना पड़ेगा तो भगवान नहीं कहा भोगों से त्रपती त्याग से मिलती प्रहलाट जी कहते हैं त्याग कैसे करें आपने दुनिया इतनी सुन्दर बनाई है कैसे इन चीज़ों को हम छोड़ते भगवान कहते हैं सुन्दर इसलिए नहीं बनाई थी कि तुम इसमें पढ़कर मुझे ही भूल जाओ गलत रास्ते पर चलते जाओ मैंने दुनिया इसलिए सुन्दर बनाई थी कि तुम्हें कारे करने में अच्छे करम करने में सही रास्ते में चलने में बजन करने में सत्संग करने में कोई तकलीफ ना है मैंने सब कुछ दिया है तुम्हें इस दुनिया में घर परिवार रिष्टेदार हमसफर सब कुछ दिया तुम्हें कहीं कोई दिक्कत ना है तुम हर तरफ से खुश रहो हर तरफ से खुश रहेंगे तब जाकर तो कारे अच्छे से कर पाएंगे तो भगवान कहते हैं अब इन चीजों का तुम गलत इस्तमाल कर रहे हो और फिर कह रहे हो कि मैंने ये चीज़े कि एक सेड़ जी थे धरम के कारे करते थे उन्हें पता चला किसी गाउं में पानी की बहुत किल्लत है महिलाओं को दूर दूर दूसरे गाउं पानी भरने जाना पड़ता है आधी रात में जरूरत पड़ गई तो आधी रात में बच्चों को छोड़ कर जाना पड़ता है तो सेट जी ने उसी गाउं में कुवा बनवा दिया अब जितने भी गाउं वाले थे सब के लिए सुगदा हो गई अब उन्हें दूसरे गाउं जाना नहीं पड़ता पानी लेने के लिए अब कुछ दिनों बाद उसी कुवे के पास कुछ बच्चे खेल रहे थे खेलते खेलते उसमें से एक बच्ची कुवे में गिर कर मर जाती है अब मर जाती है तो उस बच्ची के पिता जी ने कहा कि इस सेट जी के वज़े से मेरी बच्ची मरी ना तो ये कुवा बनवाते और ना बच्चे इसमें गिर कर मरते तो उसके पिता ने कहा कि ना तो ये सेड़ जी खुआ बनवाते और ना बच्चे इसमें गिर कर मरते तो क्या सेड़ जी ने खुआ इसलिए बनवाया था कि बच्चे इसमें गिर कर मर जाएं बताईए जी ने खुआ इसलिए बनवाया था कि लोग पानी भर सके उसमें उसका इस्तमाल कर सके अब हमारी गलती है कि हमने बच्चों को कुए के पास जाने दिया तो महरा जी जो कुआ है ना ये संसार है कुए का इस्तमाल कैसे करते हैं बताईए कुए का इस्तमाल कैसे करते हैं हम सब अभी तो करते नहीं है पर अगर करे तो कैसे करते हैं पानी निकालते हैं कैसे निकालते हैं खूद अंदर जाते हैं तो संसार ऐसा ही है जो भी जरूरत की चीज़े है वो चीज़े लेते रहों जादा अंदर जाओगे डूब जाओगा फिर बाहर निकलना मुश्किल है तो खाली अपने इस्तमाल की चीज़े करते रहों कारे करना है व्यापार करना है इत्यादी है जादा घुसने की कोशिश करेंगे तो डूब जाएंगे और डूब गए तो विर बाहर निकलना मुश्किल है तो मारा जाओगे भगवान कहते हैं कि मैंने ये सारी चीज़े इसलिए बनाई थी ताकि तुम्हें मेरा भजन करने में कोई तकलीफ ना है अब तुम इसका गलत उप्योग करते हैं संसार को हर वक्त भोग की द्रिष्टी से देखना गलत है संसार को भगवत द्रिष्टी से देखी भोग की द्रिष्टी क्या होता है क्या लेलू क्या लेलू क्या लेलू मेरा कितना फाइदा हो जाए और भगवत द्रिष्टी क्या होता है क्या कर दो मेरी कौन सी ऐसी हरकत हो या मेरी कोई कला है जिससे दूसरों को भी साहता मैं सके संसार बुरा नहीं है लोग कैतना संस दुनिया इतनी खराब हो गई है कौन सी दुनिया खराब हो गई है बताई हमारी दुनिया हमी लोग तो थोड़ी कोई दूसरे ग्रह से लोग आ रहे हैं दूसरा ग्रह जो खराब हो आज के लोग ऐसे हो गए ये कर रहे हैं कौन लोग कर रहे हैं दूसरे ग्रह से अगर थोड़ी कर रहे हैं हम और आप ही तो कर रहे हैं तो दुनिया थोड़ी खराब है हम खराब है एक बार एक व्यक्ति रस्ते से जा रहा था एकदम साफ सुत्रा रस्ता है कुछ भी गंदगी नहीं है हाथ में एक चिप्स का पाकेट है उसके उसने सोचा ये तो फेकों का कहा हवा में उड़कर चला जाये जाए उसने फेक दिया कुछ दिनों बाद वो उसी रास्ते से वापस जाता है तो बहुत सा कूड़ा इखटा हुआ हुआ था खुब सारी गंदगी थी कहते वे जाता है सरकार ने कितनी गंदगी करके रखिये कुछ सफाई नहीं हुए शुरुआत किसने करी तो कहने का तात्पर क्या हुआ हम नहीं बदलेंगे हम जैसे हैं हम वैसे ही रहेंगे जो दिन में दो बार या एक बार सफाई करते हैं वो दस बार करो पर हम तो ऐसे कैसे रहेंगे तो ऐसे दुनिया तो नहीं बदलने वाजी जो बदलाव आप दुनिया में चाहते हैं पहले आपको अपने अंदर लाना पड़े हमेशा दूसरों को बदलने की कोशिश करते हैं वो ऐसा हो जाए, वो वैसा हो जाए, यह ऐसे बात करे, वो वैसे बात करे हम कितना बदले हैं आज तक एक बार राजा अकबर की बेटी राज महल से बाहर खेलते खेलते चली जाते हैं उसके पेरों में काटा चुब गया, अब रो रही है अब राजा की बेटी है, रो रही है तो पुरा राज महल सर पे उठा लिया गया और राजा ने अपने मंत्री से कहा कि काम करो, पूरे राज में दरी बिचिवा दो, पूरे राज में आज के बाद राज कुमारी के पेरों में काटा ना चुब गया अब मंत्री चिंता में पड़ गए क्योंकि वहां तो हां कर दी, पर सब जानते राजा अकबर का राज जी कितना बड़ा है कितनी दरी लाएंगे कहां से, पूरा राज जी कैसे समयटे, बीरवल के पास जाते एसा ऐसा हुआ है, राजा ने कहा, पूरे राज जी में दरी बिचवा आते राज कुमारी के पैरों को डग दिया जाए, उनके लिए दो जूतियां बना दी जाए पर इसका सार क्या है कहानी का कि राज अगबर ने क्या सोचा सबको बदलो पूरा राज्य बदल जाए पर उसके पैरों को नहीं डगा जाए यानि उसको नहीं बदला जाएगा हम ऐसे इकलते हैं कुछ गलत लग रहा है तो हम नहीं सुधरेंगे या हम नहीं बदलेंगे सबको बदलेंगे ऐसे भगवान कहते हैं संसार नहीं सुधरता परिवार रिष्टे नाते कुछ नहीं सुधरते जब तक आप खुद कोशिश नहीं करें तो भगवान कहते हैं अगर तुम्हें सई होना है तुम कहते हो मुझे भोगों से त्रप्ती चाहिए मुझे भगवान में लगना है तो कोशिश तो तुम ही करनी पड़ेंगे तुम मुझे कह रहे हैं आपने दुनिया ऐसी बनाई है वैसी बनाई है तो एक तुम्हारे लिए मैं दुनिया थोड़ी बदल रूँगा बदलना तुम को पड़ेगा तो भगवान कहते हैं अपना नजरिया बदलो खुद को बदलो तो भगवान नहीं कहा कि संसार को भोग की दृष्टी से नहीं भगवत दृष्टी से दे सत्संग आपको यही चीज़े सिखाती है देखिए जीवन में कई ऐसी चीज़े होती है जिन में बदली नहीं चलती बदली यानि बदली यानि कि मेरे बदले कोई और कर ले कई बार होता न कोई काम है हमसे नहीं हो पारा किसी और से कह देते हैं कि तुम कर लो बच्चों के हुंबा के बच्चे नहीं कर रहें माता पिता कर देते हैं वो जाके दिखा देते हैं इसको कहते हैं बदली किसी के बदले किसी और ने कर देते हैं तो संसार की कुछ चीजे हैं जिसमें बदली नहीं चलती पहला भोजन ऐसा हो सकता है बही मुझे बहुत जरूरी काम है मेरे बदली का भोजन कर लो मेरा पेट भर जाएगा हो सकता है ऐसा है? नहीं फुद कोई करना पड़ेगा दूसरा शादी कोई काई दे बहुत जरूरी मीटिंग है फेरे तुम ले लो में दोस्त हो तुम मेरे फेरे ले लो फिर मैं आ जाओ कर सकते है ऐसा? नहीं तीसरा मरत्यू मेरे गर में शादी है बही मेरे बदली तुम मर जाओ कोई मरेगा और चोथा सतसंग सतसंग में भी बदली नहीं चलती है ये खास करके पुरुषवर्ग के लिए है ये बात मैंने कई पुरुषों को कहते हुए सुना है हम इतनी पुजा पाट नहीं करते हैं काम करते हैं पत्नी करती है उसके बदले का हमें मिल जाता है एक प्रतिश्यत नहीं मिलता मैं सची कह रही हूँ वो जो कर रहे हैं सब उनको मिल रहा है सत्संग में बदली नहीं चलती भगवान ने प्रहलाद जी सिका कि प्रहलाद तुम स्वर्ग जाना चाहते हूँ कि नर्क उन्होंने क्या जवाब दिया होगा स्वर्ग आप कहां जाना चाहेंगा स्वर्ग है ना लेकिन उसके लिए तो मरना पड़ेगा तो भगवान कहते हैं खुद के मरे बिना स्वर्ग भी नहीं मिलने वाला उसके लिए भी मरना पड़ेगा पहले तुम्हें और मरने से सपोडर लगता है तो भगवान कहते हैं अगर कल्यान करवाना है मुक्ति चाहिए सुख चाहिए तो सत्संग तो करना पड़ेगा वो किसी और के भरों से छोड़ कर रखो के तो कैसे चलेगा हमने हर चीज को मर्यादा दी है जीवन में हर चीज को काम को रिष्टो को मनुरंजन तक को हमने मर्यादा दी है मर्यादा यानि निया मनुसार के हफ़ते में संडे का दिन मस्ती का दिन है तो सोचिए हमने मनुरंजन तक को इतनी मर्यादा दी है के उसका भी दिन निकाला है सत्संग को कोई मर्यादा नहीं कथा होती है समय है तो आएगे नहीं है तो नहीं आए है पूजा पाट भी काम के अनूसार, अगर काम नहीं हुआ समय मिल गया तो कर लिए ने तो पूजा को थोड़ा पोस्तोर्ण कर सकते हैं, थोड़ धर बात कर लेके, शाम को कर लेके क्यूं? क्योंकि इतना जरूरी नहीं समझा गया इसको और बच्चे यही देखते हैं हम क्यों कहते हैं आजकल के बच्चे भगवान को मानती नहीं है उनको बताया ही नहीं जा रहा कि यह जरूरी है हर चीज़ को इतनी मर्यादा दे दी गई है बच्चों के लिए कि भई ट्यूशन इतने समय जाना है ये इतने समय करना है खेलपूद भी जरूरी है इतने समय खेलपूद के क्लासेज है तुमारी सत्संग के लिए ना उसे खुद को कुछ सिखाया जा रहा है ना उसके माता पिता उसे ऐसे करते वे दिख रहे है कि नहीं भाई इतना समय हो गया इतने बज़े तो पूजा करनी ही है तो बच्चा भी देखकर सोचेगा कि जैसे ये ये सब ज़रूरी है ये भी जरूरी है पर उसको ऐसा कुछ नहीं दिखता तो उसको लगता है दुनिया में हर चीज़ जरूरी है वो इतना जरूरी नहीं है और जब काम पड़े तो ही करना नहीं तो ऐसे ही चलेगा और फिर हम कहते हैं बच्चे मानते नहीं, बच्चों में संसकार नहीं है, बच्चे भगवान तो नहीं मानते हैं एक बार ट्रेन से एक मा और बेटी जा रहे थे, चोटी सी बच्ची है, और भी कई लोग है, सब बैठे हैं तो लोगों ने देखा कि वो बच्ची किताब पड़ रही है, चोटी सी बच्ची किताब पड़ रही है बाकी माताओं को बड़ा, उन्हों ने उसकी माता से पूछा कि आपने कैसे इसे सिखाया किताब पढ़ना हमारे बच्चे तो फोन ही नहीं छोड़ते, आइपैड नहीं छोड़ते, दिन भर उसी में लगे रहते हम भी बच्चों को बोलते हैं और वो तो मानते ही नहीं उस माता ने जवाब दिया बच्चे सुनते नहीं हैं, बच्चे देखते हैं । जब तक आप उन चीजों को अपने जीवन में लागू नहीं करेंगे कि भट्चे में कुछ को कि वो जो देखते हैं वो ही सीखते गहां तो बगवान ने कहा कि जैसे सांसारिक चीजों में इतनी तुमने मर्यादा रखी न यह कि एक इतने बजे पूजा का नियम है तो पांधी तुफान आ जाए इतने बड़े पूजा होगी है कैसे भी होगी है फिर देखिए भगवान आपके कामों में कितनी मर्यादा रखेंगी है यगर इतने तारीक पर आपका काम होना है तो इतने तारीक पर हो जाएगा कितने भाईवन है जिनको अगर कथा का निमंतरन देने जाते हैं कि कथा हो रही है वो पूछते हैं संडे के दिन आएंगे संडे पढ़ रहा है बीच में और दिन छुट्टी होती है काम बंद होगा घर में जब व्यार शादी होते हैं तब दुकाने बंद करकर नहीं जाते द ऐसा कभी ना हो भगवान लेकिन कभी आपके जीवन में कोई संकट आया है और आप भगवान के पास दोड़े-दोड़े जाते हैं कि मंदिर जाते हैं भगवान मेरी रक्षा करिए भगवान इस संकट को दूर करिए और भगवान पलट कर आपसे कह दे संडे के दिन आना उस दिन मेरी छुट्टी रहती है, उस दिन काम करूँगा, अभी समय नहीं है मेरे पास कैसा लगेगा आपको? अच्छा लगेगा? सोचिए उनको कितना खराब लगता होगा कि मुझे अपने अनुसार समय देते हैं ये सब ये खाली है तो भगवान को पूज लेंगे, नहीं है तो चोड़ो तो भगवान बहुत सी बाते समझाते हैं प्रहलाट जी को उसके बाद अपने धाम भेज देते हैं अब दूसरा प्रसंग आता है ये चर्चा चल रही है नारद जी और युदिष्टिर जी के बीचुए धरम की चर्चा चल रही है धरम क्या है जिसकी चर्चाएं आजकल काफी होती है नियू जित्यादी में देखते रहते धरम क्या है क्या मानना चाहिए, क्या करना चाहिए तो धरम के तीस लक्षन है, कितने लक्षन है, तीस पर मैं आपको पाँच लक्षन बताती हूँ, सबसे महत्वपून क्योंकि अगर ये शुरुवाती पाँच लक्षन आपने नहीं माने तो उपरा उपरी कारे करने से कुछ नहीं होने बादा क्योंकि अगर पाँच वी मंजिल पे जाना है, तो एक एक करकर चड़ना पड़ता है सीधा पाँच वी मंजिल पे नहीं कूद सकते हूँ, और कूदेंगे तो छोटी लगेगी तो धरम में भी ऐसा ही है, अगर यही पाँच लक्षन नहीं माने तो उपर उपर के लक्षन मानने से कुछ नहीं होते बादा धरम के पाँच महत्व पून लक्षन, कौन से पहला लक्षन है, सक्त्य सच की रहा पर चलो, जितना हो सके उतना सक्त्य बोली है देखिए कहने को मैं कह सकती थी, कहर बार सकते बोली पर मुझे पता यहां एक भी व्यक्ति वो मानने वाला नहीं ऐसी बाते बोलना ईन्य जो कोई करेगा हो है न, हम चोटी चोटी बातों पर जूठ बोलते हैं जहां जरूरत नहीं वहां जूट बोलते, एक जूट तो सबका यहाँ पर पक्का होगा, सबका दिन में कितनी बार बोलते होंगे, हम पता नहीं, किसी से मिलने जाना है कोई समय बांद के रखा है कि इतने बज़े मिलना है और वो व्यक्ति उतने समय वहाँ पहुँच गया अब वो आपको फोन कर रहा है भई कहाँ पर हो मैं तो पहुँच गया और हमारा जवाब क्या होता है बताईए हमारा जवाब क्या होता है एक दो मिट में पहुँचे बस रस्ते में ही है रस्ते और असलियत क्या होती है कि घर से भी बाहर नहीं निकले अभी तड़ अब यहां पर जूट बोलने की जरूरत है क्या होगा वो थोड़ाई चिलाएगा सामने वाला कि क्या तुमने समय देकर तुम समय पर नहीं आदा सुन लेना यहां पर कोई इतनी जूट बोलने वाली बात तो थी नहीं तो जहां जरूरत ना हो वहां मतलब हां किसी जूट से कोई गहुत बड़ा काम हो रहा है आपका किसी का भला हो रहा है परिवार का भला हो रहा है तो वो जूट शायद बगवान माहव भी कर दे लेकिन छोटी-छोटी बातों पर बिना मतलब के जूट ना भोले पहला लक्षण है सत्य, दूसरा लक्षण है दया जो बिल्कुल नहीं है बिल्कुल भी नहीं है हमारे सामने आजकल रास्ते में गलत कारे होते हैं और हमें कुछ नहीं कहते हैं चुप-चाप खड़े हैं चले जाते हैं मुड़कर चली कई पहले तो मुड़कर भी जाते थे तो उसका तरक देते थे कि बही हम तो इतने दयालू हैं कि हमसे देखा ही नहीं जाता वो होते हैं पर आजकल तो ऐसा भी नहीं होता लुक्ता वहीं खड़े रहते हैं देखते रहते हैं और साथी साथ एक और रूर्टा का कार्य करते हैं क्या गोज्ट संट में कोई तकलीफ में है कोई चीक रहा है कोई रो रहा है और हम पीछे खड़े ओकर बीडियो बना रहे कहां है दया मैं किसी से नहीं कहती अपनी जान को जोखिम में डाल कर किसी की मत करिये कोई नहीं करेगा सबको अपनी जान प्यारी है पर कई बार हमें पता होता है कि बस एक आवास दे देने से वहां वो गलत कारियव बंद हो जाएगा एक बार चिलनाने से आपके, पर हम क्या करते हैं, हमें क्या क्यों जबरदस्ती पढ़ना जिवड़े में, एक बात याद रखना चीजे घूम कर आती है, जरूर घूम, भगवान केते हैं, जैसे कर्म करते हो, वैसा मुड़कर जरूर आएगा, जरूरी नहीं कि जब किया तभ ही आएगा, एक साल बात, पांच साल बात, दस साल बात आएगा, पर आएगा हो, और जब आपको किसी की मदद की जरूरत होगी, और आपकी नजरे ढूंड रही होगी, कि जो सामने खड़ाए, वो मेरी मदद कर दे, और वो मुड़कर सोचेगा, मुझे क्या, क्यों भगवान ने बनाया है, सोचने समझने की शक्ती, दया, विवेक, यह चीजे क्यों दी है हमें, कि हम दूसरों की साहिता कर सके, वरना हमें पशुई बना देते भगवान, क्या फरक है हमें और उनमें, अगर हमें बस अपना पेड बरना है, बच्चे बैदा करने हैं, यही स अगर करना है, तो इंसान और पर्शों में फरक ही कितना रहा है, दूसरा लक्षन है, दया, तीसरा है पवित्रता, जितनी पवित्रता होती है, घर हो, परिवार हो, आप जितना साफ सुत्रा रखेंगे, उतनी लक्षमी आती है कहते, गंदगी होगी, तो दरदरता आएगी तो पवित्रता रखे ये धरम का तीसरा लक्षण है चौथा लक्षण है तपस चरिया चलिए घर को शरीर को तो आजकल नए नए शैंपू साबू नित्या दिया गए है जितना साफ करसक उतना अच्छा उतने चमकते हैं लेकिन उपर से जितनी चमक है मन उतना ही काला है उतने ही गलत विचार है मन में वाणी उतनी ही कड़ी है तो जितना साफ हम अपने घर को या उपरी सुन्दरता को रखते हैं उतना मन को भी रखे विचारों को शुद्ध रखे वाणी को मीठी रखे जो भी बोले सौ बार सोच समझ कर गो तोकि शब्द वापस नहीं आते हैं और अगर आप कहें कि इतना समय नहीं है हमारे पास कि बैठ कर सौ बार सोचें हम कुछ बोलने से पहले मत सोचो सिर्फ एक बार इतना सोच लेना कि जो भी कहने जा रहे हो यही अगर कोई और आपसे कहेगा तो आपको कैसा लगेगा और अगर आप कहेंगे भई मुझे तो अच्छा नहीं लगेगा तो किसी और से भी मत कहना क्योंकि थपड चाहे गरीब को मारो के अमीर को मारो लगता दोनों कोई जोर से ऐसा नहीं कि गरीब को तो आदत है जितना विमार दो तकलीफ नहीं होगे और अमीर को आदत नहीं है तो उसे एक थपड भी बड़ी जोर की लगती है दोनों को उतना ही लगता है तो आप कुछ भी कहेंगे अगर आपको वो चीज बुरी लग रही है तो उसे भी उतनी ही बुरी लगे उतनी ही तकलीफ पहुँचे गे ये दुआएं और बदुआएं क्या होती है यही चीज़े दुआ क्या है आपने कभी किसी का बहुत अच्छा किया भला किया उसने आपको दिल से आशिरवाद दिया दुआएं दिया कि वही इसने मेरी सायता करी भगवान इसकी रक्षा करे तो दुआएं कब काम आती है जब आप पे कोई बहुत बड़ा संकट आने वाला है कई बार हम कहते हैं न कि लगा था ये बहुत बड़ा संकट है पर छोटे में टल गया बहुत कुछ बड़ा हो सकता था समझ लेना उस समय किसी ना किसी की दी हुई दुआएं आड़े आई थी आपको बचाने के लिए उसको दुआएं कहते हैं लेकिन बड़ुआएं भी ऐसे ही काम करती है आपने कभी किसी का बहुत दिल दुखाया था अब आप कोई कारे करने जा रहे बड़ी महनत किया आपने उस कारे में सब कुछ मान ली जा आपने दाओ पे लगाया हूँ और वो काम बस सफल होने ही वाला है आपको लग रहा है कि बस हो गया ये काम और अचानक सब कुछ उल्टा पड़ जा रहे है और आप समझी नहीं पाते कि काम असफल हो कैसे गया है उस वक्त किसी की बद्दुआ याड़े आ दे तो किसी का दिल मत दुखाई इससे बड़ा पाप और कुछ नहीं है बाकि सारे पाप बाद में आते किसी बी इंसान परशू किसी का भी अगर आप दिल दुखाते हैं बहुत बड़ा पाप है पांचवा लक्षण है तितीक्षा अर्थ भगवान जो भी दे उसे प्रशाद समझ कर ग्रहन करो जो भी दे दुख हो सुख हो जो भी परस्तितियां हो उसे प्रशाद समझ कर आप ग्रहन करें क्योंकि वो हम सबसे ज़्याने हैं हम से ज़्यानी है आपने हमने भविश्य नहीं देखा उन्होंने देखा है उनको पता है सब क्या सही है इसके लिए भविश्य में क्या गलत किस वक्त इसे क्या देना है मुझे उन्हें पता है कि नहीं एक बात बताई आप ज़्यार की थाकुर जी कि आप भी हो सकते हैं बगवान ने आपको दिमाग दिया है बताइए आप ज़्यार की थाकुर जी जोर से तो क्यों इतनी ओश्यारी लगाओ हर चीज में इतने प्रश्ट ये क्यूं हुआ वो क्यूं हुआ ऐसा क्यूं नहीं होता वै उन पर थोड़ा तो बरोसा रखिए दुख आते हैं ये दुख पिक्चरे देख देखकर अलग ही हमने तरीका वना लिया है कि दुख आते ही भगवान पर चिला चिली करना उन्हें दोशी थेराना कितने तो एक काम नहीं हुआ भगवान बदल लेते हैं कहीं और प्रशाद चड़ा कर देखते हैं किसी और के धाम जा कर देखते हैं इतना भी भरोसा नहीं है भगवान के इक बहुत अच्छी कहानी सुनाति हुमें अपको कि अगर आपने सच में एक कहानी समझ ली या इसकी सीख को समझ के अपने जीवन में उतार लिया तो अग्ली बार अगर आपके जीवन में दुख कभी आएंगे भी तो आप उसका सामना बड़े अच्छे से कर पाई अगर आपने इस कहानी को ठीक से समझा तो भगवान जब दुख देते हैं तो क्यूं उन पे क्रोधित नहीं होना चाहिए और क्यूं उनका धन्यवाद करना चाहिए एक बार एक माता अपने घर के दर्वाजे पर खड़ी है उसके घर के सामने बहुत सारे बच्चे खेल रहे हैं महले के बच्चे हैं सब खेलते हैं शाम का समय हो या स्कूल से वापस आते हैं तो बहुत से बच्चे खेल रहे हैं उसमें उसका भी बच्चा खेल रहा है इसलिए वो खड़ी है, देख रही है कि बच्चे क्या कर रहे हैं, सब बहुत प्यारे लग रहे हैं, सारे बच्चे, तो उन बच्चों को देखकर उनके मन में बड़ा प्रेम आया, उनके मन में आया कि मैं सारे बच्चों को थोड़ी-थोडी चॉकलेट दू, तो क्या वो द चॉकलेट बाट हूँ, चॉकलेट हो, मिठाईया हो, जो भी हो, तो उसने सब को चॉकलेट दी, सब बड़े खुश हो गए, अब वो मात आपने घर के कारें में लग गई, बच्चे खेल रहे हैं, थोड़े देर बाद फिर वो एक बार देखने आती है कि क्या कर रहे हैं, तो किसको मार सकती है, सिर्फ अपने बच्चे को, तो संत कहते हैं, चॉकलेट यानि सुक, भगवान सब को देते हैं, लेकिन थपड यानि दुख, भगवान सिर्फ अपने बच्चे को मार दे, क्योंकि दुख का मतलब क्या है अगर आपके माता फिता आपको थपड मारते भी है तो ऐसा थोड़ी के बैठे बैठे बोर हो रहे हैं चलो थपड मारते हैं आपने कुछ गलती किये तब ही मारा है ना तो दुख आये हैं इसका मतलब ये थोड़ी कि भगवान बोर हो रहे हैं चलो किसी ना किसी को दुख दे कर देखते हैं आपने कुछ गलती किये उसका परिणाम भगवान आपको दे रहे हैं कि सुधर जाओ तुमने गलती की थी इस गलती की थी कि मुझे ऐसा परिणाम मिल रहा है तो पाँचवा लक्षन है तितिक शायानी भगवान पर भरोसा कि वो जो दे उसको प्रशाद समझ कर ग्रहन करो कि उन्होंने जो किया है सही किया है वो सोथ समझ करते हर चीज़ अब स्त्रियों के लक्षन के बारे में भी बताया गया है कि स्त्रियों के क्या लक्षन है खास करके उनके लिए जिन्होंने ग्रहस्त जीवन ले लिया है या शादी कर ली है तो कहा जाता है कि आप घर को साफ सुत्रा रखे जो पवित्रता में बताया गया कि जितना साफ सुत्रा होगा घर उतने घर में लक्ष्मी आती है गंदगी होगी तो दर्दरता आईगी फिर कहा गया कि आप हर वक्त मुस्कुराते हुए रहे बहुत मुश्किल है और जिनके घर में छोटे बच्चे तो और जादा मुश्किल है पर आपकी मुस्कुराहट के पीछे भी कहा गया है कि आप क्योंकि देखिए बहुओं को पत्नियों को क्या कहा जाते है घर की कौन है लक्ष्मी तो ये जादा जितनी जादा खुश होंगी लक्ष्मी उतनी आती है कि जितने चिंता में गुस्से में रहेंगी उतनी दरदरता आईगी तो देखिए अभी आपकी उपर भी है आप वो घर में लक्ष्मी चाहिए तो इनको खुश रखो क्योंकि देखिए हम सोचते हैं कि हम भाहर जाकर काम करता हैं हम ये काम करने वाले हैं कि आपको तो फर भी संडे की दिन छुटी मिल जाती है Hearty पर जो घर में पतने रहता है उनको संडे के दिन ओवर-टाइम करना पड़ता लोग जादा बड़ जादे गड़ दे घर में, तो कभी यह ना सोचे कि हम अकेले काम करने वाले, हम काम करके आये हैं, तो हम घर आये, तो हमारा मूड अच्छा रखो, अच्छे से बात करो, तो आपको क्या बोता उनको घर में कितनी चिनताएं, कभी हो सक्ताऑ, उनका भी लक्षन है वो जितनी खुश रहेंगे उस घर में उतनी लक्षमय आए जितना हो सके कैं तो उम्ही और और सिंद्ध और ती पति व्रता धर्म का पालन करे पती व्रता 9 कुछ मियुज नियम वीर्व का पालन करे अबकर अज आजकल अलग-अलग वरत आ गए हैं दो-दो वरत आने लगे हैं तो एक पती वरता हुआ और आजकल पतिनी वरता जादा चल जाए उसके बारे में भागवाट जी में कुछ बताया नहीं गया अभी तक तो पति वरता धरम का पालन करें फिर कहा गया ये चीज़े आजकल जादा मानी नहीं जाती पर कहा जाता है कि अपने पती का नाम मुक्षे नहीं लेना चाहिए जो असल नाम है कहते हैं उससे उसकी आयू घटती है ये ऐसी कोई बात नहीं है कि उनको बड़े रूप दिया गया इसलिए नाम है पती का नाम मुक्षे नहीं लेना चाहिए जो असल नाम है कोई और नाम से आप बुला सकते हैं पर पती का असल नाम मुक्षे नहीं लेना चाहिए गाओं में अभी भी लोग मानते हैं एक प्रसंग सुनाती हूं मैं एक बार एक महिला अपने जेट जी की बेटी के साथ तो महराजी ने भजन गाए जै रगु नंदन कंस निकंदन देव की नंदन त्वम शरण अब सब गा रहे हैं सिवाए उस महिला के क्यों कि उसके पती का नाम ता देव की नंदन तो महराजी उसके पती का नाम था देव की नंदन अब वो भजन गा नहीं रही अब अचानक देखते देखते महराजी की भी नजर उन पर पड़ती है तो महराजी को बड़ा जीव लग रहा है कि पंडाल में बैठे हर व्यक्ति ने भजन गाया है सिवाए उस महिला के तो महराजी ने गाते गाते उस महिला की तरव इशारा किया आप भी गाए महिला को लगा तो महराजी ने भी मुझे देख लिया तो फिर वो चमपा के तरफ देखती है और गाती है जैरगुनंदन कंस निकंदन चमपा के चाचा त्वमशरण अब ये द्रिश्य उपर भगवान देखते हैं भगवान मुस्कुराने लगते लक्षमी जी ने का क्या हुआ बोले अरे मेरे भगतों ने मुझे कई नाम दिये हैं पर आज एक नया नाम मिल गया बोले कौन सा नाम बोले चमपा के चाचा तो ये विनोत की बाते हैं लेकिन जो बाते बताई गई है नाम मुख से नहीं लेना चाहिए तो ये धरम के कुछ लक्षन है फिर कहा गया कि दान के बारे में हमें कुछ बताईए दान कब करना चाहिए किसे करना चाहिए शुगदेव जी कहते हैं ऐसे दान आप जब भी करो आपको बहुत फल प्राप्त होता है लेकिन कुछ विशेश दिन हैं अगर आप दान करते हैं तो आपको बहुत जादा विशेश फलप्राप्त होता है, जैसे दो आयन होते हैं, उत्रायन दक्षनायन, आप उस समय अगर दान करते हैं, आपको बहुत फलप्राप्त होगा, अक्षय तितिया के दिन अगर आप दान करें, तो आपको बहुत फलप्राप्त होता है, घर में क उपयोग करेगा जिसको सच में जरूरत है उपात्र को दान करोगे दान उल्टा पड़ जाएगा यानि वो जो गलत कारे करेगा उसका परिणाम आपको मिलेगा क्या कि धन उसे आपने दिया है और धन भी शुद्ध हो इसलिए कहा जाता है आपकी जो अच्छी कमाई है उसका दस प्रतिशत दान करना चाहिए अगर काला धन लाया और उसको दान में लगा दिया तो कोई फल पुराप्त नहीं होगा भगवान में उपर देखते हैं तो आपकी जो अच्छी कमाई है उसका दस प्रतिशत आपको दान करना चाहिए तो माराजा दान के बारे में बताया गया अब राजा परिक्षित पूछते हैं कि प्रभू ये बताईए कि कभी ऐसा हुआ है कि भगवान ने किसी पशु को दर्शन दिये हाँ हुआ है कैसे शुगदेव जी कहते हैं कि त्रिकूट नामक एक परवर था उसके पास एक सरोवर बहता था उस सरोवर में एक हाती आया करता था हाती भी कौन सा सुफेद हाती बहुत सुंदर और इतना शक्ति शाली कि उसकी सुगंद से देखना तो दूर उसकी सुगंद से शेर तक दर कर भाग जाए उसकी सुगंद भी आ जाए उससे तो इसका नाम थक गजेंद्र गजेंद्र नाम अखा थी वो अपने परिवार के साथ आता है क्रडा करने अब कभी सून में पानी बरकर वो बच्चों पर फेके बच्चे खुश हो जाए कभी पानी बरकर वो पतनी पर फेके पतनी शर्मा जाए क्रिडाएं कर रहे हैं वो अप मगरमच वो आकर गजेंद्र के पैरों को पकड़ता है अब गजेंद्र सोचे ये इतना सा घ्राह मेरा क्या बिगाड़ लेगा देखे जैसा मैंने का हर कहानी में क्या सीख है इस कहानी में क्या सीख है ग्राह यानी वो जो मगरमच था वो कौन है किसका रूप है काल यहीं मृत्यू और गजेंद्र कौन है हम सब काल जब आता है ना सबसे पहले पेरो कोई पकड़ता है कि परो में दर्द रहने लगगे है एक सीरिया नहीं चड़ी जाती घुटने दुपते हैं मतलब काल ने पेरो को पकड़ लिया है अब सुधर जाओ पर हम कौन है गजेंद्र हमने क्या कहा यह इतना सा ग्रहा मेरा किया भिगार लेगा ऊकि पाणी में रहकर उसकी शक्ति बढ़ती ही जाएगा गजेंद्र पाणी का नहीं है पानी में रहकर उसकी शक्ति घटती जाएगा जादा पानी में रहते शरीर भारी होने लगता है वाटर पाक्स जाते हैं तो बार निकलो क्या शरीर उठता ही नहीं तो शक्ति कम होती है तब तो गजेंद्र पानी का पशु नहीं है उसकी शक्ति कम होती जा रही है अ कि बहुत कोशिशे करते हैं गजेंद्रें पर जब धीरे धीरे अंदर जाने लगते और अब लग रहा है कि शायद बच नहीं पाएंगे तब आवाज लगाते हैं अपनी पत्नी से कहते हैं अरे मेरी रक्षा करो पत्नी ने कहा रक्षा तो कर लूँ लेकिन क्या पता मैं रक्षा करने आई और उसने आपके पैरों को छोड़ कर मेरे पैर पकड़ दिये तो मैं तो नहीं आ सकते हैं बच्चों से कहा रहे तुम तो मेरी रक्षा करो तुमारे लिए मैंने अपने सपने छोड़ दिये तुमारे सपने पूरे करने के लिए बच्चों ने का पिदा जी चिंदा मत करें, आपका सारा काम अच्छित करेंगे, पैसों की कमी नहीं रखेंगे उसने कहा मैं जीवित हूँ अभी रिष्टेदार, परिवार, सबको बुलाता है, वो कोई मदद करने नहीं आता सबको अपनी जान प्यारी है, और जब इतनी सी सून बाहर रह जाती है तब उसे, जब हार जाते हो हर जगे से, तब किसकी याद आती है? भगवान की, तब वो चिल लाता है, परम्पिता परमेश्वर मेरी रक्षा करा ये द्वारिका के नाथ मेरी रक्षा करा जल पीवन हे तू कयो सिंदू के किनारे कि जल पीवन हे तू कयो सिंदू के किनारे ग्राह पकड़ लियो कज राज आज मज धार जल पीवन हे तू कयो सिंदू के किनारे ग्राह पकड़ लियो कज राज आज मज धारे ग्राह पकड़ लियो कज राज आज मज धारे यहू जालिया एक साल आज हे यहू जालिया एक साल आज हे यहू भयो चार प्रहर को युद्ध बीच जल धारे भयो चार प्रहर को युद्ध बीच जल धारे भयो चार प्रहर को युद्ध बीच जल धारे पलपल की चत है ग्राह सिंदु मज धारे जल पीवन हे धूग गयो सिंदु के किनारे रहा पकडलियो गजिराज आज मज धारे रहा पकडलियो गजिराज आज मज धारे जी डेले कर दय तो करना है कर दो कर दो कर दो कर दो अब जब इतनी सी सून बाहर रह जाती है जाकी जो भर रह गई सून जो जल के बाहर जाकी जो भर रह गई सून जो जल के बाहर तब मुख से लग गई राम राम उचारे तब मुख से लग गई राम राम उचारे तुम सुनो द्वारी का नात कजेंद्र पुकारे तुम सुनो द्वारी का नात कजेंद्र पुकारे अब राक शरण ब्रजी राज आज कजेंद्र पुकारे अब बाहर पुकारे तुम सुनो पुकारे विल्क बाहर पुकारे तुम सुनो भी राम उचारे यह विल्क बाहर वग और मुख से लगए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अब भगवान तक आवास पहुंचती है मद्य रात्री का समय है जब सो रहे हैं सुनि काची नींद में तेरे चौक प्रभु जागे सुनि काची नींद में तेरे चौक प्रभु जागे हुए व्याकुल दीनानात गरुड तज भागे हुए व्याकुल दीनानात गरुड तज भागे गरुड तज भागे मतलब हर देवता की एक सवारी है विश्न भगवान की सवारी क्या है गरुड वो उस पर ही बैटकर हर जगह जाते हैं तो है हुए व्याकुल दीनानात गरुड अब उस आवास को सुनकर गजेंद जो पुकार रहे है उसको सुनकर इतने व्याकुल हो रहे हैं मने उन्हें इतनी तकलीफ हो रही है कि वो जैसे गरुड पर चड़कर चलने लगे उन्हें लगा गरुड बहुत दीरे चल रहा है ऐसे तो मैं पहुच नहीं पाँगा तु भगवान गरुड को छोड़ कर पैदल दोडने लगते हैं हुए व्याकुलती नानात करुड जजभागे लक्षमी जी पकड्याचर नशीश नवा करे लक्षमी जी पकड्याचर नशीश नवा करे प्रभु सिर्पे आधी राद जाओ सुस्ता करे प्रभु सिर्पे आधी राद जाओ सुस्ता करे लो इन दार को देशे के जाओ तुस्ता करे दोड़्याचर नवा करें आधी तुस्ता करें जाओ त्षार नोश्ता करें आधी जाओ सुस्ता है थाफ्याश नवा करें कर दो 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 और लक्षमी जी कहती है कि मद्य रात्री का समय है हर भक्त के लिए आपका जाना जरूरी है कितने सेवक खड़े हैं कभी उनको तो कोई काम उड़ाई है उनको क्या घर में बैठाने के लिए रखा है हर भक्त के लिए आप जाएंगे लक्षमी जी कहती है खड़ी तो ये करो आराम पिछे पग धावो खड़ी तो दो घड़ी एक घड़ी का मतलग 24 मिनिट तो दो घड़ी यानि एक गंड़े के आसपास आप आराम करिए और जब तक किसी सेवक को भेज देजिए उसके बाद चले जाईए अब भगवान क्या जवाब देते हैं भगवान कहते हैं मेरो करुणा सिंधू नाम वेत मैं कावे मेरो करुणा सिंधू नाम वेत मैं कावे मेरो करुणा सिंधू नाम वेत मैं कावे मैं कैसे करुणा नाम वगत दुखपावे मैं कैसे करुणा नाम वगत दुखपावे जलब पीवन हे दूगयों सिंधू के किनारे ग्राह पकड़ियों गजिराज आज मजिधारे तो मारा जाँ गजू इंद्र भगवान को पुकारते हैं भगवान आते हैं सुदर्शन चक्र फेकते हैं और ग्राह का उध्धार करते हैं अब गजेंद्र को अपने धाम लेकर आते हैं धाम लेकर आते हैं तो वहाँ पर ग्राह पहले से बैठा हुआ है अब गजेंद्र ने कहा प्रभू इसके कारण तो पूरी कहानी हुई और ये मुझसे पहले आकर बैठा है यहां पर भगवान कहते हैं ऐसे तो इसे नरक लोख ही जाना था पर जब इसने मेरे भगत के ही चरण पकड लिए तो मुझे इसे अपने दाम ही लाना पड़ा तो भगवान गरह को भी अपने दाम लेकर आते हैं अब राजाप्रिक्षित पूचते हैं के भगवान मुझे समुद्र मंतन के बारे में कुछ बताईए समुद्र मंतन क्यूं हुआ कैसे हुआ शुकदेव जी कहते हैं कि एक बार दुर्वासा रिशी रास्ते से कहीं जा रहे थे बीच रास्ते में उनकी भेट इंद्र से होती है इंद्र अपने हाथी पर बैठ कर कहीं जा रहे थे दोनों मिलते हैं इंद्र ने उन्हें प्रणाम किया दुर्वासा रिशी ने गले में एक माला पहन कर रखी थी तब इंद्र ने प्रणाम किया तो दुर्वासा रिशी ने वो माला उतार कर इंद्र की गले में पहनाए आशिरवात स्वरू भी दुर्वासा रिशी चले जाते हैं इंद्र ने वो माला उतारी और अपने हाथी के सूम पर फेक रहे हैंकार हाथी के सूम से वो जमीन पर गिरती हाथी उसे पुचल कर चला ज़ता है इंद्र लोग, तीन लोग, चौदा भुवन पर इंद्र को बठाया गया है इंद्र तुआए गई किसी ने बहुत अच्छी बात लिखी है कि खुदा जब हुसन देता है तो नजाकत आही जाती है अब हुसन का मतलब यहाँ पर केवल सुन्दरता नहीं है हुसन मतलब सुन्दरता, ग्यान, पद, प्रतिष्ठा, नाम, शोहरत, धन, दौलत यह सारी चीज़े और नजाकत यानी एहनकार कि जब खुदा जब ऐसी चीज़े देते तो एहनकार आना स्वभाविक है सबकी बूद्धी ब्रश्ट हो जाती है यह कुछ समय के लिए और हम इंसानों की क्या बात करे है बगवान को देखिए बगवान जब लक्षमी जी से विवा नहीं हुआ तो कहां रहते थे बताईए किसको पताए बगवान पहले कहां रहते थे विवा से पहले पहले शादी से पहले चलि मैं हिंट देती है वो एक धाम है बैकुंद धाम बगवान बैकुंद धाम में रहते थे शादी हुई लक्षमी जी के साथ फिर कहां रहने लगे शीर सादर किस पर सोते हैं वो सोने की जगाए गए महल इत्यादी छोड़ कर किस पर सोने आए वो शेशनाग पर कब से लक्षमी जी कौन है लक्षमी जी से विवा करने के बाद भगवान ने कैसी हरकते करी तो देखिए भक्त नों ने लिखा है कि अगर कोई साधारन व्यक्ती धनवान होने के बाद या नाम शोरत मिलने के बाद थोड़ी ऐसी वैसी हरकते करे तो इतना चोकने की बात नहीं है क्यों नहीं है वो कहते हैं कि अंद रमा संबंध ते होतना अच्रज कोई यगर साधरान व्यक्ति लक्षमी से संबंध जुड़ने के बाद ऐसी वैसी हरकत करे तो अच्रज मत करो कि अंद्र रमा संबंध ते होतन अच्राज को एक्यूं क्योंकि कमल नयन नारायन हूं रहे सर्प पे सोए जिसके कमल जैसे बड़े बढ़े चोटी चोटी आँखे हो तो समझ में भी आए भई ठीक से दिखा नहीं और उनके तो श्रिंगार में उनकी प्रशंसा उनकी आँखों के होती है कि कमल जैसे बड़े बड़े नयन है तो इतनी बड़ी बड़ी आँखे तो शेशनाग नहीं दिखा ठीक से उस पर सोने चले गए तो जब भगवान ऐसी वैसी हरकते कर रहे हैं लक्षमी जी से संबंद जुड़ने के बाद हमार आप तो करेंगे तो इंद्र की इस हरकत पर ये बताया तरक दिया गया कि जब खुदा जब हुस्न देता है तो नजाकत आही जाती एहनकाराना स्वभाविक है इंद्र ने माला फेक दे वो चले जाते हैं अब दुरवासा रिशी उसी रास्ते से वापस आ रहे थे उन्होंने अपनी माला पहचान दे बहुत क्रोधित होते हैं इंद्र नहीं खड़े-खड़े कहते हैं कि तुम्हें जिस तीन लोग चौदा भुवन का इतना नाज है ना इतना एहनकार है मैं श्राब देता हुआ तुम्हें छीन लिया जाए अब देखिए ऐसे तो देवताओं को सब पसंद करते हैं पर देवताओं के पीछे भी एक व्यक्ती हरवक्त लगा रहता है कौन है वो शुक्राचारे जी यह देत्यों के गुरु है यह मानो देवताओं के पीछे ही गुंते रहते हैं कि कब किसी को शुराप मिले और मैं उसका फाइदा उठाऊ तो शुक्राचारे जी यहां देत्यों से कहते हैं कि इंद्र अभी शुरापित है आक्रमन कर दो तो देत्यों ने आक्रमन किया, तीन लोग चौदा भुवन देत्यों के पास चला गए अब देवता भगवान के पास जाए, क्या करें भगवान कहते है युद्ध तो कर नहीं सकते, इंद्र को श्राप मिला हुआ है तो क्या करें, बोले काम करो, देत्यों के साथ मित्रता करें और मित्रता करकर उनसे कहना, भी समुद्र मन्थन करेंगी तो जो भी चीजे निकलेंगी, आदी-आदी बाट लेंगी अब समुद्र मन्थन में से दोनों को पता था, अमरित निकलने वाला है तो भगवान ने का अमरित में तुम सबको पिला दूगा फिर युद्ध करना फिर नहीं हारोगे ठीक है देत्तियों से कहा जाता है वो भी मान जाते क्योंकि उन्हें भी पता था समुत्र मंथन ना अकेले देवता कर सकते ना अकेले देत्ते कर सकते दोनों को मिलना ही पड़ वो इस लालच में उन्हें अमरित मिल गया तो तीन लोग चौदा बुवन फिर चले जाने का कमी डर ही नहीं है मान गई तो अब मंथन आरंब करने जा रहे हैं मदराचल परवत को बीच में रखा गया बासु की नाग को रस्सा बनाया गया बीच में रखते हैं अब देखि ते बहुत शक्ति शाली है बहुत शक्ति है उनमें बल बहुत है लेकिन जे कटिarinरा के अन्हें & भगवान में दोनों है भगवान को पता है कब बल काrüोग करना और कब दिमाघ का प्रेयोग करना सफलता अ दभी प्राप्त होथी हर वक्त बल के प्रेयोग से नहीं होती कभी-कभी दिमाग भी लगाना पड़ता है तो भगवान ने क्या दिमाग लगाया भगवान ने देवताओं से कहा कि तुम जाकर नाग का जो मुख है उसके सामने खड़े रहे और जिद करो कि हमें मुख की तरफ खड़े रहे अब दैत्य मूर्ख है दैत्यों ने सोचा कि विश्णू बड़ा चालाख है जरूर मुख के सामने रहने से कोई फाइदा हो रहा है तो दैत्यों ने का नई हम अभी राजा है हम मुख की तरफ रहेंगे भगवान ने का चलो ठीके बाद तो सही है राजा तो यही है आप चले जाएए हम पीछे हो जाते है देवता पीछे चले गए अब मन्थन आरंब करेंगे तो पहले तो परवत ही डूबने लगा तब भगवान ने कच्छप अवतार लिया कच्छवे का रूप और अपनी पीट पर भगवान उस परवत को रखते है अब मन्थन आरंब कर रहे हैं तो मन्थन के लिए क्या करना पड़ेगा दोनों को नाग को खीचना पड़ेगा तो जैसे ही नाग को खीचते हैं सबसे पहले उसके मुख से विष निकलता है उस विष से कितने दैते वहीं मारे हैं अब बाकियों पीचों को जब तक समझ में आई चीज वो पीचे हटते हैं थोड़ा विष बच जाता है अब देखिए कोई भी चीज वापस समुदर में नहीं जा सकती सबका इस्तमाल करना पड़ेगा विष का कौन करे कोई लेने को तयार ले तब भगवान ने देवताओं से कहा महादेव जी के पास जा महादेव जी से कहा गया आप विष ग्रहन करिये महादेव जी मान गए पारवती जी कहते हैं पारवती जी ने कहा कि देवता बड़े चालाख है अम्रित खुद ग्रहन कर लेंगे और विश आपको दे रहे हैं आपकी मृत्यू हो जाएगी महादेव जी ने कहा जग कल्यान के लिए मृत्यू हो भी जाए तो क्या दिक्कत है माता समझ गई ऐसे ये समझने वाले ने तो कैसे अब रोकने वाले भी नहीं तो माता ने कहा इक बात कई सुनीए आप मुझसे प्रेम करते हैं बोले बहुत तो आपके शरीर में मेरा स्थान कहा है बोले हृदे में पारवती जी ने का मैं आपके हृदे में रहती हूँ बोले हां तो बोले वो विश्ट तो गले से हरदय में भी उतरेगा बोले उतरेगा बोले मेरी भी बृत्य हो जाएगी आप पर पत्नी हत्या का कलंक लगेगा भोले बाबा भोले हैं ना बोल माता ऐसे समझा रहे हैं महादेव जी ने का अपर तो कलंक लग जाएगा भगवान केते हैं सही बात है महादेव जी ने का ठीक है मैं उसको गले से नीचे उतर नहीं नहीं महादेव जी ने उस विश्ग को गले पर ही रोक लिया तब से उनका नाम पड़ा नीलकंट महादेव जी विश्क रहन करते हैं पर उसको गले से नीचे नहीं उतरने देते हैं अब मन्थन कर रहे हैं मन्थन में कई चीजे बाहर निकलती है कुछ श्रेवा गोडा निकलता है काम धेन उगाई निकलती है रावत हाथी निकलता है सब कुछ ना कुछ ले रहे हैं, कुछ देवता ले रहे हैं, कुछ, उसमें से लक्षमी माता भी निकलती है, लक्षमी माता सब द्रमंतन में से बहार आई थी, हाथ में वर्माला लिए, अब वर्माला लिए बहार आई तो सब सच धचकर खड़े हो गए, कि किसके गले में वर माता आती है, सबसे पहले देवताओं के सामने से जाती है, माता ने कहा ग्यानी है, शक्तिशाली है, पर बहुत अभीमानी है, इतना एहंकार है इनके अंदर अपने चीजों का, चली जाती है, रिशीगन दिखते हैं, माता ने कहा बलशाली है, ग्यानी है, एहंकार भी नहीं ह पर क्रोधी है बहुत जल्दी घुस्सा आजाता है चली जाती है देट्य सामने आते है माता ने कहा बलशाली है पर मूर्ख है ग्यान बिल्कुल नहीं है सब खतम तब भगवान सामने आते हैं माता भगवान को देखती है बलशाली है, ग्यानी है, प्रेमी है, सरल है, विवेकी है, सारे गुण है इनमितो और माता ने विष्ण भगवान के गले में वरमाला डागा दोनों का विवा हो जाता है अब फिर मंतन करते हैं तो उसमें से अमृत निकलता है अब अम्रित के लिए दोनों जगडने लगे तब भगवान ने मोहिनी रूप ग्रहन किया भगवान इतने जादा सुन्दर लग रहे हैं और देखिए जो कामी व्यक्ति होते हैं वो बहारी सुन्दरता देखते हैं जो सच्चा प्रेम करते हैं वो आपकी अंधरुनी सुन्दरता देखते हैं तो देथ्य कामी है भगवान इतने सुन्दर लग रहे हैं कि वो अम्रित भूल गए और भगवान के पीछे पीचिजाने का और भगवान ने भी जितने देथ्य थे सबको मधिरा पान करवा दिया और यहाँ पर देवताओं को अम्रित पिलाने लग दिया अब दैत्यों में से 23 थोड़ा होशियार था राहू नामक देत्य उसने भगवान को पहचान दिया तो वो चुपचाप देवताओं की शुरेनी में जाकर खड़ा हो जाता है भगवान ने गलती से उसे भी अमरित पिला दिया अब जब तक भगवान को समझ आए भगवान ने सुदर्शन चक्र फेका सर धड़ अलग कर दिया लेकिन तब तक अमरित ने अपना काम कर दिया था तो तब से वो दो देत्य बने राहू और केत्यु अब यहाँ पर देत्यों को गुस्सा आता है जैसा मैंने कहा दिमाग नहीं है मूर्ख है यह समझ गए है जब पता चल गया के सब ने अमरित पान कर लिया है फिर भी गुस्से में युद्ध करते हैं कि हमारे साथ दोका हुआ है युद्ध करते तीन लोग चौदा बोवन देवताओं के पास चला जाता है इस प्रकार देवताओं ने अपना सिंगासन वापस लिया राजा प्रिक्षित कहते हैं तो क्या इसके बाद दैत्य चुप बैट गए वो हर मान लोग बूले नहीं उसके बाद दैत्यों ने ऐसा कुछ किया जो किसी ने नहीं सोचा था क्या किया बुले दैत्यों ने धरम का कवच पहने लिए दैत्य सत्य की रापर चलने लगे यग्ये त्यादी करने लगे पूजा पाथ करने लगे धरम इसी लिए देखिए बगवान ने रावन को कंस को सब को मारा है बली को मारा नहीं क्यों नहीं मारा क्योंकि मार नहीं सकते गल्ती ही नहीं कर रहा था उसने कोई पाप नहीं करे थे तो माराज अब यहां पर सब धरम का कवच पहन के बैठे हैं सब पुझा पाठ ये गेत्यादी कर रहे हैं बली को दैत्यों का राजा बनाया है राजा प्रिक्षित ने का इतने बड़े बड़े दैत्य हैं तो बली को राजा क्यों बनाया है बोले क्योंकि उसी के कारण उन्हें वापस तीन लोग 24 बुगन मिल गया थी कैसे बली अपने पिछले जनम में एक डकैत थी दाकूँ उन्हें पता चला किसी गाउं से कोई सेट जी अपने साथ बहुत सा धन लेकर जा रहे हैं और बीच में जंगल का रास्ता है और धन उनके पास इतना है कि अगर किसी ने भी चुरा लिया तो उसे जीवन भर चोरी करन बस ये चोरी करकर फिर कभी चोरी नहीं करें तो बली ने रास्ते के लिए एक पोटली में दो रोटियां बांदी कि भूग लगी बीच में तो भोजन करने पर चोरी करने का ऐसा जुनून सवार था वो चलते जा रहे है चलते जा रहे सीधा जंगल में जाकर रुके अब से मेर्ची को आने में थोड़ी देर थी तो उनूने सोचा भोजन कर लेते हैं इस ना नित्यादी करकर अपनी पोटली खोलते हैं कि सामने से इक कुट्ता आता है बहुत भूका है वो रोटी की ओर देख रहे है बली को दया अगई उन्होंने अपनी एक रोटी उस कुश्टे को दे दिए उसने तुरंद खा लिए अब जब तक बली दूसरी रोटी खाए उसने वापस आकर फिर वो दूसरी रोटी को देख रहा है बली ने दूसरी रोटी भी उसे दे चोड़ो कोई बाद नहीं अब इस पूरे कारे को करने में कुल 24 मिनिट लगे कितने मिनिट 24 मिनिट एक घड़ी आड़ी एक भूके को भोजन करवाने में फिर वोई सेड़ जी आते हैं चोरित्यादी वर्ष बीटते हैं अंतसमय आया मृत्य हो गई यह मराज चित्रगुप के बाद जाते हैं बताओ कितने पाप किये कितने पुन्य किये चित्रगुप ने कहा जीवन हर पाप ही पाप किये हैं सिर्फ 24 मिनिट का पुन्य किया है एक भूके को भोजन करवाया है थीक है यम्राज ने कहा पहले क्या भोवना चाते हो पुन्य की पाप अब उसी रास्ते से शुक्राचारे जी जा रहे हैं शुक्राचारे जी ने कहा कह दो पुन्य बली ने कहा प क्या करना चांती हैं भली ने कहा इंधरासन पर बैठना है बली ने कहां इंदरासन पर बैठना है इंदर को समझाया गया 24 मिनिट की बात है उसके बाद वापस तुमवारा यहासन थीक है बैठते हैं अब बैठने से पहले शुक्राचारे जी ने कानों में कुछ कहा उसके उसने कहा ठीक है मैं ऐसा ही करूँगा चले जाते हैं अब जैसे ही आसन पर बैठते हैं कि बुद्धी ब्रश्ट हो जाती है वोई बात है खुदा जब उसन देता है तो नजागत आई जाती है ये सब चीजे मिले तो दिमाग चलना बंद कर देता है अब क्या करना था वो क्या कर रहा है जैसे ही बैठा आसन पर अपसराओं से कहते मृत्त करके दिखाओ भोजन लेकर आओ ये करो मेरी सेवा करो ये लेकर आओ वो लेकर आओ वस्त्र लेकर आओ शुक्राचारे जी ने का क्या करने को भेजा और ये क्या कर रहा है वो दस मिनिट ऐसे ही गवा देता है शुक्राचारे जी क्रोधित हो रहे है नीचे एक छोटा सा पत्थर रखा तो उन्होंने पत्थर उठाया और खीच कर मारते हैं सर पर चोट लगे चोट लगने से याद आता है कि अरे मुझे क्या करना था कि जो दुख संकट है ना हमारे जीवन में ये भगवान के पत्थर होते है भगवान हमें फेक कर मारते हैं कि मैंने तुम्हें क्या करने को भेजा और तुम क्या कर रहे हो वाँ पर अब राजा आता है बली तो समझ गए पर हम कैसे हो गए है हमें बड़ा पहाड भी भगवान फेक कर मारते फिर्मिया में समझ नहीं आता बली को समझ आ गए बली तुरंद खड़े होते हैं बली कहते हैं गुरु जी इधर आईए शुक्राचारे जी आते हैं हाथ में जल दीजिए जल देते हैं बली कहते हैं ये तीन लोग चौदा भुवन इसका राजा भी मैं हूँ मालिक भी मैं हूँ सब देवता वाँ खड़े थे सब ने कहां दस मिनिट के लो तो तुम ही हो तो बोले ये तीन लोग चौदा भुवन मैं अपने गुरु जी को दान में देतां तो देत्यों के पास फिर से फुरा सनागर अब क्या करें तब देवताव की माताव दिती के बारे में कल मैं आपको बताया दिति देत्यों की माता है हिरनाक्ष हिरकश्यपू अदिति देवताओं की माता है जो बारा देवता, बारा आदित्य है उनकी माता है अदिति वो भगवान से बहुत प्राथना करती है पूजा पाठ करती है कि मेरे बच्चों को उनका स्थान वापस दीजिए तो उनकी प्रात्ना स्विकार करके भगवान उनके घर पर जन्म लेते हैं जन्म यानि अवतार ग्रहेन करते हैं तो भगवान बामन अवतार ग्रहेन करते हैं छोटे से बगवान बटुक रूप बगवान का धोती पहनते हाथ में भिक्षा पात रहे एक लगडी का दंड है और यहां पर बली राजा एक बहुत बड़ा यग्य करवा रहे है यग्य से पहले दान इत्यादी सब कुछ किया भगवान को आने में थोड़ी देर हो गई तो राजा बैठ जाते हैं तब भगवान राजा को आवाज लगा रहे हैं अपने पास बुलाने की कोशिश कर रहे हैं कि उठकर कैसे भी मेरे पास आ जाएगा आईए देखिए भगवान कैसे अपने भगत को बुलाने की कोशिश कर रहे है तेरे द्वार खड़ा भगवान भगत भर देरे जोली भगत भर जोली ओ तेरे द्वार खड़ा भगमान भगत भर देरे जोली भगत भर देरे जोली ओ तेरे द्वार खड़ा भगमान भगत भर देरे जोली तेरा होपा बड़ा देरे जोली तेरा होपा बड़ा देरे हैसा कि युग युग तेरी रहेगी शाद भगत भर देरे जोली तेरे द्वार खड़ा होपा भगत भर देरे जोली अच्छा एक प्रात्रा सभी से भगवान के भिक्षा पात्र में कुछ भी न डाले भगवान के भिक्षा पात्र में कुछ भी न डाले वो भगवान है यह उन्होंने की लीला करी है पर हम उन्हें कुछ दे यह सही बात नहीं है ठीक है तो सबसे निवेधन है आप आशिरवाद ग्रेंड करें पर उनके भिक्षा पात्र में कुछ भी न डाले प्रीवान अवतार दे की यहो जाओ प्रिर्प्त Cornash प्रिर्पट कर दो कर दो कर दो और भगवान कहते हैं भगवान कोशिशे कर रहे हैं कि किसी तरीके से उसे समझा पाएं भगवान कहते हैं दोल उठी है सारी धरती देख ले दोला गगन है सारा दोल उठी है सारी धरती देख ले दोला गगन है सारा दोल उठी है सारी धरती देख ले दोला गगन है सारा भीक मांने आया तेरे दरे जगत का पालन हारा दे जगत का पालन हारा के आज तेरा पहवार परक्रे मुझे को ज़रा पहचा भगत भर दे रे जोगी तेरे दुवार घडा भगरवार भगत भर दे रे जोगी मगत भर दे रे जोगी देखिए मैं एकी बात बार बार कहूंगी भगवान के भिख्षा पात्र में पैसे या कुछ भी ना डाले हम इतने बड़े हो गए हैं कि हम भगवान को दे सके कुछ खुद विचार करिया आप एक बार हम इतने बड़े हैं कि हम भगवान को कुछ दे सकते हैं उनके भिक्षा पात्र में कुछ मत डाले समी से निवेदन है सिर्फ दर्शन करिये दूर से जिय के अरौटा में के आरे से निवेदन है। कर दो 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 कना चाई कना चना और भगवान कहते हैं कि आज दान करने में बिल्कुल भी सकुचाना मत हुआ बगवान ने कहा आज लुटा तेरे सर बस अपना आज ले कहना मेरा आज लुटा तेरे सर्बस अपना मानले कहना मेरा आज लुटा तेरे सर्बस अपना मानले कहना मेरा पिट जाएगा पल में तेरा चनम जनम का पिरारे चनम जनम का पिरा तो चोड सकने अभी मार तो चोड सकने अभी मार अमर कर ले दी तु अपना ता भकत भर दे जोड़ी अपे द्वार खड़ा भकवा भकत भर दे जोड़ी वगत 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 भर दे जोड़ी भली राजा थाकुर जी को बुलवाते हैं कि जो बच्चा है उसको मेरे पास लेकर आओ अब बली ने कहा क्या चाते हो दाना आज पता नहीं मन कर रहा है अपना सब कुछ लुटा था भगवान ने कहा पहले तो वचन दीजी कि हम जो मांगेंगे आप हमें वही देंगे अरे बली ने कहा वचन की कोई जरूरत नहीं आपको जो मांगना है आप मांगे मैं ने कहा ना आज अपने आप इच्छा कर रही है कि सब कुछ लुटा दू अपना पूरा राज्ज दे दे बली ने कहा थीक है मैं वचन देता हूँ आप जो मांगेंगे मैं आपको बही दो क्या चाहिए भगवान कहते हैं हमें जादा कुछ नहीं चाहिए संतुष्ट ब्रामण हैं हमें बस तीन पग भूमी चाहिए राजा हसने लग गए राजा ने कहा एक तो आप खुद छोटे से छोटे छोटे आपके पैर तीन पग भूमी में कितना आ जाएगा पग भूमी मतलब समझे आपको तीन बार भगवान पैर रखेंगे कितनी भूमी हुई इतने से भगवान अगर तीन बार पैर रख दे तो तो राजा ने कहा इतने से मैं क्या हुँआ अरे आप कही आपको आधाराज्य दे दू भगवान कैते नई हम संदूश ब्राह्मन हैं ज्यादा नहीं चाहिए तीन पकभूमी शुकराचारे जी को ये बात थोड़ी अटपटी लग रहे बार बार तीन पकभूमी तीन पकभूमी बात कुछ और है उन्होंने नेत्र बन किये नेत्र बन करते ही सामने साक्षाद बगवान विश्णु खड़े हैं अरे शुक्राचारे जी कहते हैं मना कर दो अरे ये सामने विश्णु है तीन पग भूमी में तुम्हें कंगाल कर देगा ये बली राजा ने का अब तो वचन दे दिया और ये बात कहते ही भगवान अपना आकार बढ़ाने लगते है बढ़ते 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 सब कुछ मिल गया सिर्फ दो पैर होाँ अब भगवान ने कहा तीस्रा पैर कहा रखू, बचा ही नहीं बली ने कहा एक बात बताईए, दान बड़ा की दानी बड़ा? कौन बड़ा बताईए? दान बड़ा की दानी बड़ा? दानी क्योंकि वो दे रहा है उसके पास है वो चीजे भगवान ने कहा दानी बड़ा बोले तीसरा पैर फिर मुझ पर रखे और भगवान अपना तीसरा पैर राजा बली के उपर रखते है उन्हें बापत भगवार नेगी इतनी ही पार तयानि दिने संसार को आके उबार लिया संसार को आके उबार लिया जब जब दरती पर धर्म खता तब तब प्रभु ने अवतार लिया तब तब प्रभु ने अवतार लिया करो हरी दारशन करो हरी दारशन हरी दारशन यहो कितनी ही बार कया नितिने संसार कुआ के उपार लिया संसार कुआ के उपार लिया जब जब धर्ती पर धरम घटा तब तब प्रभु ने अवतार लिया तब तब प्रभुले आउदारे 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 आउदा इस प्रकारभाग भगवान, बामन अवतार रहेंद करते हैं अब शुगदेव जी कहते हैं कि राजन मैं तुम्हें एक श्वासु वन्ष के बारे में बताता हूँ इस वन्ष में राजा नबग हूए, राजा नाबाग हूए, राजा अम्बरीश हुए राजा अम्बरीश विश्णु भगवान के बहुत बड़े भगत थे वो एक आदशी का व्रत किया करते थे एक बार उन्होंने व्रत किया था नदी में सनान करने जाते हैं वहां उनकी भेट दुर्वासा रिशी से होती है तो दुर्वासा रिशी को देखते उन्होंने कहा कि आज मैंने व्रत किया है कादशी का रात्री में सभी भ्रामनों के लिए भोजन रखा गया है अगर आप भी आएं तो बहुत अच्छा होगा और अगर आप आएंगे मुझे पक्का बताएं तो मैं आपके सामने ही व्रत खोलो दुर्वासा रिशी ने का ठीक है अभी तो काफी समय है हम भी स्नान पूजा इत्यादी करकर पहुँचते हैं ठीक है राजा अम्रीश चले गए दुर्वासा रिशी स्नान इत्यादी करकर पूजा करने बैठते हैं धुजा में ऐसे लीन हुए कि उनके समय का ध्यानी नहीं है, समय बीता जा रहा है, सारे ब्रहमन अमरीश राजा की घर पॉँट चुके है, सिर्फ दुर्वासा विशी का इंतजार हो रहा है, समय इतना बीत गया कि अंत में ब्रहमनों ने कहा कि राजन अब कुछ देर और हु चुक में तुशी का दल डालना हुआ और सामने से दुर्वासा रिशी का आना ना बड़े क्रोधित होते हैं के तो खвоए ने मुझे न्योता वेजा। मैंने ठोड़ी कहाथा के मुझे आना है। और मेरे आने से पहले वरत खोल ली आ है, बड़े क्रोधित होते हैं क्रोध में आकर अपनी जटा में से कृत्या नामक एक राक्षशी उत्पन्ड होती है उसे कहते हैं राजा अमरीश को खतम करते हैं अब राजा अमरीश यहां दोड़े नहीं भागे नहीं वहीं खड़े-खड़े हाथ जोड़कर विश्ण भगवान का ध्यान कर रहे हैं ध्यान करते ही पीछे से सुदर्शन चक्र घूमता हुआता है सबसे पहले तो कृत्या नामक जो राक्षशी है उसका उधार करता है अब वह चक्र द्रवासा रिशी के पीछे जाएगा द्रवासा रिशी दोड़ रहे हैं पर वह चक्र पीछे-पीछे गूम रहा है तब रिशी खागते-भागते विष्णु भगवान के पास जाते रिशी नहीं का रहे अपने चक्र को रोकिये ये मुझे मारने आ रहा है भगवान कहते हैं ये मेरे बस में नहीं है मेरे भक्त पर कोई अत्याचार करता है न ये मुझसे पूछे बीना चला जाता है दुर्वासा रिशी ने कहा तो पर इससे रोका कैसे जाए बुले उसी के पास जाओ जिसके साथ गलत दिया है याने राजा अमरीश से माफी मांगनी पड़ेगी आपको दुर्वासा रिशी जाते हैं इससे पहले वो हात जड़े कि अमरीश राजा उनके कदम दो राजा ने कहा आप मुझसे माफी मांगे उससे पहले मेरी मिर्तिव आ जाएगा इतने बड़े रिशी संत मुझसे माफी मांग रहे है चोटी सी कहानी ये सुनाते हैं शुकदेव जी ने जब एक कहानी सुनाई तो राजा परिक्षित को थोड़ी अटपटी लोगी क्यों? एक बात बताईए कोई सफल व्यक्ति अगर आपको किसी के बारे में बताएगा कि उसे किसने इंस्पायर किया या किसको देखकर उनोंने आगे बढ़ना सीखा तो व्यक्ति उनसे भी बड़ई होंगे कोई सफल व्यक्ति का आइडल कौन होगा उनसे बड़ा होगा उनसे छोटा थोड़ी होगा तो शुकदेव जी सबसे बड़े वैरागी माने गए कई वैरागी होएं पर शुकदेव जी जैसे वैरागी कोई नहीं बोले एक बार जब शुगदेव जी वन की ओर जा रहे थे उनके पिता वेदव याज जी पीछे पीछे जा रहे थे एक नदी में कुछ महिला इसनान कर रहे थे शुगदेव जी उस उम्र शायद 16 साल के आसपस की थी उस वक्त तो शुगदेव जी जब सामने से गए महिलाओं को कोई फरक नहीं पड़ा उसनान कर रहे है पीजे पीजे वेदव याज जी वेदव याज जी क्या आते ही सब दर गई सब अपने कपड़े ढून रही है वेदव याज जी ने कहा मेरी उम्र इतनी बढ़ गई है मैं पिता क्या तुम्हारे दादा के समान बन गया हूँ मुझ से तुम्हें शरम आ रही है और मेरा पुत्र भी जो सोला वर्ष काई है उसे देखकर तुम्हें किसी को शरम नहीं आई तो कन्याओं ने कहा उनकी नजर में कन्या हो फुरुष हो पशु हो कोई कोई माईन नहीं रखता सब सामान नहीं है वो किसी को इस नजरों से नहीं देखते कि यह लड़की है वो लड़का है यह ऐसा है वो है सब कोई की नजरों से देखते हैं वो सांसारिक नहीं है आप सांसारिक नहीं है आपकी नजरों को पता है कौन लड़की है कौन लड़का है कौन क्या है इसलिए हमें आप से शरम आई और उन से नहीं वो इतने बड़े वेरागी है वो हर किसी को एक ही नजर से देखते हैं, उनकी नजर में कोई अंतर नहीं है किसी में तो जो इतने बड़े वेरागी है, जिनोंने वेराग के लिया है, भगवान को प्राप किया है वो अमरीश राजा जो एक राजा है, सांसारिक जीवन में रह रहे हैं और सांसारिक जीवन के साथ साथ राजा का जीवन जी रहे हैं सबसे जादा अगर एश्वरे में कोई रहा है तो वो एक राजा है तो वो एक राजा की तारीफ कर रहे हैं, राजा के बारे में बता रहे हैं तो शुगदेव जीने उन्हें उत्तर दिया कि वो अमरीश राजा के बारे में क्यों समझा रहे हैं और कैसे अमरीश राजा उनसे भी बड़े भगते हैं एक बात बताईए जैसे मैंने आप सभी से सबजी का नाम पूछा था मुझे कोई भी एक मिठाई का नाम बताईए जो आप सबको पसंद हो यापको लगे यह मिठाई तो यहां हर व्यक्ति खाता ही हो ना मुझे बताना है बताईए लट्डू सबको पसंद है यहां कितने जिनको बहुत पसंद है हाथ उठाना यह कम व्यक्ति है मैं ऐसा मिठाई पूछने जो सब को पसंद हो सब को हर व्यक्ति यहां पर रजगुल्ला किस को पसंद है हाथ उठाना चले इसकी संख्या थोड़ी जादा है तो सब को पसंद है अगर मैं आप से कहूं आप उसे आज छोड़ दीजिए आज कभी नहीं खान चोड़ते कोई नहीं चोड़ सकता सची वात है नहीं चोड़ सकते क्यों नहीं चोड़ सकते क्योंकि आपको उसका स्वाद पता है कितना स्वादिश्ठ है अब मान लीजिए आपने जीवन में कभी रजगुल्ले का स्वाद लिया है आपको नहीं पता रजगुल्ला कैसा स आप पता ही नहीं कैसा है चोड़ दिया आज तक नहीं खाया आगे भी नहीं खाएंगे कोई बात नहीं तो अर्थ क्या हुआ इसका शुगदेव जी ने कहा कि मैंने रजगुल्ला यानि संसार मैंने इसका स्वाद कभी लिया ही नहीं मैं गरब से निकलते लिए वण के और चला गया था मैंने संसार का स्वाध जीवन में कभी लिया इंग तब जा कर मैंने वेराघ लिया या मैं वण में रहा इन सबसे दूर रेकर मैंने भगवान को प्राग किया तो कॉन्जी बड़ी बात है मैं तो अकेला था वहाँ भगवान के सिवा रही किया जंडल में तो कौन सी बड़ी बात है पर्राजा अंबरीश जिसने उसका स्वाद लिया है जो एश्यों आराम एश्वरे इन सब के बीच रहकर जिसने भगवान को प्राप्त कर लिया और ऐसा प्राप्त किया कि उसके बिना कुछ कहे भगवान का सुदर्शन चक्र दोड़ते हुआ या दुरुवासा रिशी के पीछे गया है तो शुकदेव जी कहते हैं वो मुझसे भी बड़ा बड़ा यानि स्वाद लेने के बाद अगर आप किसी जीस का त्याग करते हैं तो यानि आपका त्याग जादा बड़ा है तो शुकदेव जी कहते हैं मैंने संसार का स्वाद ही ले लिया आज तक मुझे पता ही ने संसार में रहना क्या होगा है तो मैंने छोड़ा तो कौन जी बड़ी बात है पर वो तु रहकर भगवान को प्राप्त कर रहा है बीच संसार में धन दौला तैश्वरे में रहकर उसने भगवान की भक्ति करी है इसलिए मैंने तुमें ये कहानी सुनाई तात्पर क्या हुआ कि भगवान को प्राप्त करने के लिए वैराग्य लेना जरूरी नहीं साधू बनना जरूरी नहीं हम ग्रहस्त में रहकर भी भगवान को प्राप्त कर सकते और मेरे हिसाब से तो भगवान को जिसने सबसे ज़ादा प्राप्त किया है कौन थी वो सबसे जादा किसने भगवान को प्राप किया गोपियां सबसे जादा अगर भगवान को किसी ने प्राप किया है तो उब्रच की गोपियां थी जोने भगवान को खिलाया है थोड़ो से माखन के लिए भगवान को नचाया है हमनें के सा 밝वान गमे नाच करते थे इतना तो किसी नहीं परब्वान को प्राप्त कर दिए उब गॉपियों ने किया था और गोपिया ग्रेश्टमें धी शंनाल एदी तो भगवान को हर कोई प्राप्र कर सकता है पर वो भक्ति करने जरूरी है भक्ति होनी चाहिए आपके आपके तो इस प्रकार राजा म्रिश की कथा होती है अब इसी वन्ष में राजा रगु होते हैं राजा रगु कौन थे रगु कुल रीती सदा चलियाई प्राण जाए पर वचन ना जाए राजा रगु हुए इसी वन्ष में राजा दशरत होते हैं राजा दशरत के तीन राणिया थी पर एग भी संतान ने उन्होंने यग्य करवाया उसमें से खीर निकलती है वो खीर तीनो राणियों को दी माता ने अपनी खीर खीड़की पर दी के बाद में खालूंगी मैं खीड़की पर से एक पक्षी आते हैं वो उस पात्र को लेकर उड़ जाते हैं अब आकाश में उड़ रहे हैं तो कभी इधर हो कभी उधर हो तो खीर का जो पात्र हो तो आट थेड़ा होता है उसमें से थ थोड़ी खीर घरती है खीर कहा जाकर गिरते है नीचे एक पहाड पर अंजनी माता तपस्या कर रहे थी वो खीर उनके मुख में जाती है जिससे फल स्वरोप उन्हें हनुमान जी महराज होते हैं पुरियनमान जी महराज की अभिजीत नक्षत्र में, आयोध्या में, दश्रत राजा के घर पर, मर्यादा पुर्शुत्तम, श्री राम चंद्र भगवान जनम लेते हैं बदाई हो, श्री राम चंद्र की बदाई हो तो महराज, आईए, बदाईयां बाटते हैं हलो, जैसी किष्णा, अभी भगवान श्री राम चंद्र जी का जनम होगा, तो जिन भगतों को बदाई स्वरू भेट देनी हो, इस भजन में जोलिया चलेगी, आप अपने अस्थान पर बैठकर वो भेट उन जोलियों में डालें, जैसी किष्णा आईये, ये भजन यहां अधिकतर भक्तों को आता होगा, तो जिने आता है मों मेरे साथ गाएं, जिने नहीं आता है मों मेरे बाद गाएं पर गाएं जरूरू भाए प्रकटे क्रिपाला दीने कोशल्या हरशित में है मुनी मने अदबुदे आईये क्या बात है, जो बढ़ाई बाटना चाहते हैं ठाकर जीके उठाकर पुरे-पुरे हाथ ताली आएंक साथ भाए! प्रन्नारी, पुण्नी पन्नारी, अदु उठेलू उप्रिविन्नारी पुलिराम जंद्नारावारंगी! पुलिराम जंद्नारी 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 जंद्नारी पुलिराम जंद्नारी वित्स म Leuten केंद्नform पुलिर आच कर दो कर दो कि अ हमान वढ दो कर दो कर दो कर दो कर दो और लो चन्य अभीरा तंभन शामा निज आयो गधुझ चारी भूषण पने माला नय विशारा शोबा सिंदु खरा जो चन्य अभीराबा नगधुझ शारा निज आयो गधुझ चारी भूषण पने माला नय विशारा शोबा सिंदु खरारी राला नय विशारा शोबा नगधुझ चारी कर दो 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 गुछाँ बडेक्स नाज करें आपकुछे रिफ्ट्रों ते मिवेओरने लुछेव एंगेड़र है आपकुछे ज्याया। कर दुई कर जोरी अस्कुती तोरी कही विदी करो भनन्मूंता माया गुण ज्याना तीत अमाना वेद पुरान भनन्मूंता कर दुई कर जोरी अस्कुती तोरी कही विदी करो भनन्मूंता माया गुण ज्याना तीत अमाना वेद पुदान भनन्मूंता माया गुंता हृँ माया गुण ज्यान ज्याना ला favorite अन्मूंता और करुणा सुख सागर सब गुण आकर जेही गावही शुती सतंता सो ममा हित लागी जन अलुरागी वयो प्रकट श्रीकांगा जनो नाशिक सागर सब गुण आकर जेही गावही शुती सतंता सामा महित लागी जन अलुरागी वयो प्रकट श्रीकांगा ब्रह्मान निकाया निर्मित माया रोम रोम प्रतिजेद कहे ममा उर्सो बासी यह उपहासी सुनत दीर मति दीर आते ब्रह्मान निकाया रोम रोम प्रतिजेद कहे मतूर को बासी यह उपहासी उदत दीर मति दीर आते उपजाजब ज्याना भूम सकाना चरित बहुवी दीदीन चाहे कही कथा सुहाई मात पुचाई यही प्रकार सुस्त प्रति उपजाजब ज्याना भूम सकाना चरित बहुवी दीदीन चाहे कही कथा सुहाई मात पुचाई यही प्रकार सुस्त प्रति लाए तजहु तात यहरूपा कीजे शिशु लीला अति प्रियसीला ये सुख परम अनुपा ताता पुपी बॉली सुख प्रियसीला ये सुख परम अनुपा ये सुख परम अनुपा सुनी वच्चन सुचाना रोधन ठाना कोई बाल सुरभूपा ये चरित जिगावही हरी पत पावही दन परही भवकुपा अनुपी वच्चन सुचाना रोधन ठाना कोई बाल सुरभूपा ये चरित जिगावही हरी पत पावही दन परही भवकुपा अनुपी अचाना रोधन ठान ठाना रोधन रच्चन सुरूपा बिचारी तो मारा राम जी का जन्म होता है, सब बड़े प्रसन्य है अब राम जी की बाल लिलाई इतनी हैने, वो बहुत ही साधारण से बालक थे, सीधे साधे, आज्याकारी, हर बात मान लेना गुरू के साथ चले जाता है शिक्षा ग्रहन करने के लिए, फिर सीता माता के साथ विवा हो जाता है विवा के बाद वापस अयुध्या लोटते हैं, उन्हें राज सिंगासन मिलने वाला होता है, कि उससे पहले कैकई माता अपने दो वर्दान मांगती है यानि वचन मांगती है, दस्रजी ने उन्हें कहा था कि दो वचन जब मांगना चाहूं मुझसे मांगती है, कैकई माता ने क्या मांगा था वचन में, श्री राम को वनवास और भरत को राज सिंगासन, तो राम जी को वनवास होता है, वनवास में उनके साथ लक्षमन जी और सीता माता जाती है, वन में सीता माता का हरन हो जाता है, रावन उन्हें लेकर चले जाते हैं, फिर श्री राम युद्ध की तयारियां करते हैं, सीता माता को पहले बहुत भूनते हैं, जब पता चलता है, रावन के पास है, भगवान की भेट हनुमान जी महाराथ से होती है थाकोजी के परम भक्त भक्त शिरोमनी एक सेवक एक भक्त और भगवान का रिष्टा कैसे होता है यह हमें हनुमान जी और श्री राम सिखाते हैं एक भक्त के बिना भगवान कुछ नहीं है और भगवान के बिना भक्त कुछ ये दोनों एक दूसरे के लिए कितने जरूरी है ये हमें श्री राम और हनुमान जी सिखाते है रावन के साथ युद्ध होता है युद्ध के बाद सीता माता को वापस ले करा जाते है तो देखिए ये मैंने आपको बहुत छोटे रूप में समझा दिया अब चलते हैं उस कैसे देखते कितने आपको कथाई आदे रहती है कैसे करी बताईए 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 ये करे दिन ये कथा आई थी माता अनुसुया तीनो देवों के अंश से तीन पुत्र हुए थे माता को भगवान के अंश से दत्तातरे भगवान हुए थे महादेव जी के अंश से दुरुवासा रिशियोदर ब्रह्मा जी के अंश से कौन हुए थे चंद्रमा, चंद्रवंच की शुरुवात करी उनुने, फिरिसी वंच में परशुराम जी महराज हुए उग्रसेन जी हुए, उग्रसेन जी के नौ पुत्र हुए सबसे बड़े पुत्र का नाम था कंस देव की माता कंस की चचेरी बहन थी लेकिन वो अपनी बहन से भी जादा प्यार करते थे उनुसे, इतना प्रेम था उनको विवा योग यह होती है तो अपने मित्र वसुदेव के साथ वो देव की माता का विवा करवाते हैं विवा पूरा हो गया अब कहते हैं कि मैं अपनी बहन को ससुराल छोड़ने मैं जाओंगा चली कोई बड़ी बात ने कई लोग उन्होंने कहां मैं रत चलाओंगा इन्होंने जीवन में कोई कार नहीं किया पर वो कहते हैं अपनी बहन को छोड़ने मैं रत चला कर जाओंगा मिर्ट ने का इसकी क्या जरूरत है आप साथ चले वही बहुत बड़ी बात नहीं इस रच चला कर जा रहे हैं कि बीच रास्ते में एक अकाश वाणी होती है है अकाश वाणी होती है कि है मौरक कंस जिस बहन को इतने फ्रेम से लेकर जा रहा है उसी बहन की आठवी संतान तेरा काल बने तेरे मृत्यू का कारण बने अब ये सुनकर कंश एक बार तो बड़े खुरोधित होते हैं फिर जोर-जोर से हसने लग जाते हैं कंश ने कहा काल तब बनेगी जब पैदा होगी अरे मैं जब देवकी को ही मार दूँगा तो संताने कहां से होगी मारने लगते हैं कि बीच में वसुदेव जी आ जाता है वसुदेव जी ने कहा मैं वचन देता हूँ मैं अपनी हर संतान तुमें ला कर दूँगा तुम्हें 28 संतान से खत्रा रहे मैं हर संतान पहली दूसरी सब कुछ तुम्हें ला कर दूँगा तुम्हें उनके साथ जो करना है करना है, इसे मत माना, ठीक है कंस मान जाते हैं, पर दोनों को कारगार के अंदर डाल दिया जाता है, सेवकों से कहा गया, वो जैसे ही गर्ववती हो मुझे बता देना, ऐसा भी नहीं कि जब बालक हो, वो अपने आप नाम महीने बाद होती है, जैसा वशुदेव जीने वचें दिया था, अपनी पहली संतान लेकर वो कंस के पास आते हैं, संतान को कंस गोध में लेते हैं, इतना मासूम चेहरा कंस के मन में ममता के भाव आते इसने मेरा क्या बिगाड़ा है अरे मुझे खत्रा आठवी संतान से मैं पहली को क्यों मारू कंस बालक वापस लोटा देते हैं इससे मुझे कोई खत्रा ने इसे ले जाओ ये द्रिश्य नारद जी देखते हैं नारद जी ने का ये तो गलत है क्योंकि कंस के मन में अगर ममता के भाव आ गए तो भगवान कैसे आएंगे तब नारद जी कंस के पास आते हैं नारद जी आते ही क्या केते हैं जोर से कहिए नारायन नारायन नारज जी कैसे आना हुआ इक प्रश्ण लेकर आया है कैसा प्रश्ण है हात में उनके कमल का पुष्प था उनोंने कमल का पुष्प कंज को पकड़ाया बोले अब जरा बताना इसकी पहली पत्ति कौन सी है और आठवी पत्ती कौन सी कंज गिंते हैं उसी प्रकार तुम्हें क्या पता उस कृष्णने कैसी गिंती की है तुम्हें क्या पता उसने उल्टी गिंती की हो और पहली संसानी आट भी संसान निकले कंस समझ जाते हैं, फूल को फेकते हुए कारागार में जाते हैं, देव की माता के हाद से उस बच्चे को उठाते हैं, माता चरणों में गिर जाते हैं, अरे आपने तो कहा था इससे कोई खत्रा नहीं है आपको, पेर की ठोकर मारते हुए कंस चले जाते हैं, और उस बच्चे छे संतानों को कंस मारते, साथवी संतान को भगवान देव की माता के गर्ब से रोहिनी माता के गर्ब पहुचा देते, गर्ब गर्ब में अब सबको लगता है कि देव की माता गर्ब नश्ठ हो गया, कई बार होता है गर्ब के अंदर ही बच्चा नश्ठ हो जाता है, तो सबक अब रोहिणी माता के पाल जा चुपा था वो थे बलराम जी अब बारी आती है आठवी सत्वा बातावरन ही अलग है मौसम ही अलग है मानो सब इंतजार कर रहे है आईए प्रभू आईए जल्दी सावन का महीना था ये मोटी-मोटी बूंदे वरस्ति ये मानो ऐसी वर्षा किसी ने देखी ना हो इतने वर्षों में मोर नित्ति कर रहे हैं और आइए प्रभू जल्дी आए गोँमाताइं अवाज लगा रही है आईए प्रभू जल्दी हमें रख्षो हमारी रख्षा के प्रेवाला गोपाल कभाएगा सब बड़े प्रसण है देवी देवता सब नित्ति कर रहे हैं भगवान पूरे नौ महीने नहीं लेते हैं तो क्योंकि जैसे ही देव की माता गरग्वती होती थी सेवक बता देते थी तो नौ महीने ठीक नौ महीने बाद कंस पहुँच जाते थी तो इसलिए भगवान नौ महीने से थोड़ा पहले ही जनम देते तो महराज मद्य रात्तरी का समय हो, खूब तेज वर्षा हो रही है, भगवान के आने का समय होने वागा है, सेवक अपने आप सोजाते हैं, दर्वाजे अपने आप खुल जाते हैं, बेडियां अपने आप खुल जाती है, और मद्य रात्तरी में, कृष्ण पक्ष में, रोह प्यारे से श्री कृष्ण जनम लेते हैं। गोपुल में नंद बाबार येशोदा महिया का घर है। येशोदा महिया के पास में कन्या सो रही होगी। उस कन्या को उठाना और मुझे वहाँ सुला दे। आईए अभी कोई खड़े ना हो अपने स्थान से सब नित्य करेंगे। उठसव होगा लेकिन उठसव का नाम क्या है। नंद उठसव है। नंद उठसव कहते हैं तो कब होगा जब नंद बाबा के घर जाएंगे। अभी रास्ता देश सब बीच का रास्ता खाली रखें कि वसुदेव जल्दी जल्दी भगवान को लेकर जाएं। नंद गाओं पहुँचे। जेल में प्रक्टे क्रिश्न कनहया सब को बहुत बधाई है। बहुत बधाई हैं सब को बहुत बधाई हैं। जेल में प्रक्टे क्रिश्न कनहया सब को बहुत बधाई हैं। बहुत बधाई हैं सब को बहुत बधाई हैं। जेल में प्रक्टे क्रिश्न कनहया सब को बधाई हैं। भाई टी क्रिश्न के वाई भाई प्रक्टे को बहुत बधाई हैं। ए्ड़्फ रटी क्रिश्न क्रिश्न काुटे क्रिश्न को बधाई हैं। मेर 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 । तालियां जोर दाल कैसा किया है जादू कमाल चोटे बन गए लटडू को पाल चोटे बन गए लटू को पाल तेको अपूठा चूसते मोईनी सुरत बनाई है तेको अपूठा तूसते मोईनी सुरत बनाई है जेल में पक्ते पिश्क दिया रखोद बढाई है जेल में प्रक्ते पिश्क दिया रखोद बनाई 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 है तो माराज, सभी बैठे रहे, देखे, बधाईयां अभी नहीं, बधाई अभी नहीं बाटनी है, बाद में अभी कहां आपने उत्सव नहीं मनाया, नित्य नहीं किया, गोपियों को इतनी जल्दी बधाई नहीं मिली थी, थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, ठाकुर जी के लि बधाईयां बाद में बाठिएगा, तो माराज, बाद में, अभी नहीं, तो वसुदेव जी यशोदा महियां के पास बालक को सुला कर आ जाते हैं, अब सुबह सुबह नंद बाबा ने सोचा कि जादा सुबह जा रहे थे, गोशाला, तुनों ने सोचा यशोदा को परिश को शित्यार इतना ध्यान नहीं देते थे, जब आकर अंदर से महिलाईं बता देती, वह हो गया तब, तो यहां पर उन्हें पता नहीं है, कि रात्री में ही कन्या हो चुकी थी, तो सुबह चले गए, कन्या को तभी तवसुदेव जी उठा कर ले जाते हैं, और ठाकुर जी को वहां सुलाते हैं, किसी को भी कुछ नहीं पता है, यशुदा महिया भी होश में नहीं है, सो रही है अब सुबह सुबह यहां, रोहीनी माता, नंद बाबा की बहने, वो सब कमरे में जाती है, और बालक को देखने हैं, सारी कौशाला भागती, अरे बाबा, बाबा, कि दवस्था में, अरे नंद बाबा ने का क्या हुआ, बोले आपके घरे, गईया चराने, माखन चुराने, रास रचाने, छोटों सो, प्यारों सो, नटिकन सो, लाला भयो है, अपको पूरा ब्रज आता है, नंद बाबा जो उच्सम मना रहे हैं, बदाईया, फेके न, यहीं बहुत चोटे चोटे बच्चे भी है, चोट लग सकती है, चलिए, उच्सव मनाते हैं, नंद उच्सव, जन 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 उच्सव, पिश्ण जनम उच्सव, करी में आता है, नंद लालिकी, करी दिए, उच्सव, जनन जन जन तो, पहिए, हो नंद लालिकी, हाटी बोला बालकी जैक दालाकी हाटी बोला बाल की जै करिया बाल की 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 जै करिया बाल की करिया बाल की जै करिया बाल की हाए कर दो करें करथैं करथैं चायो एचायो ओनन दिल बाबा गणि आनन देचायो चायो एचायो ओनन दिल बाबा गणि आनन देचायो ओगन भावना लुभावना एक लाला है आयो एचायो चायो ओनन देचायो ओनन देचन या यार जी उनम के चत्र जैसी पूनम के चत जेती सोबा है बाल की अन्य दोड़ा पाद जी तेकन या लाद जी वो नजरे उतारे जेखो सभी गुप बाल की नच के अनच बरू तेकन या लाद की अन्य दोड़ा पाद जी तेकन या लाद की नच के अन्य दोड़ा जी तेकन या लाद की नच के अन्य दोड़ा जी तेकन या लाद की नच के अन्य दोड़ा जी तेकन या लाद की या शोदा मा के हुई ओला या शोदा मा के हुई ओला बधाई सारे भकताने या रायो लगे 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 लोगे कोई लॉगे कि अधाई कि अधाने कि अधाने कि अधाने कि आधाने इसे बैठेश में सब खड़े होगी अपने साथ पर सब्को नित्य करना है भाकुर्ष्टी कृष्ण का जनम हुआ है ऐसे शांती से नहीं हो स्वागत होता हूंगा समको नित्ति करना है हाद अगर पूरे-पूरे तालिया जोगदार एक साथ कर दो कर दो लाद एक साथ नहीं है है अगर जोगदार एक साथ व्याद गार एक साथ व्याद आया जोगदा एक साथ आज यो अंगनो धन्य हुयो है श्री कृष्ण को जन्म हुयो है श्री किष्ण को जन्म हुयो है नाचोरे नाचोदे दिताल नाचोरे नाचोदे दिताल बढ़ाई तारे भगताने नाचोरे नाचोदे दिताल बढ़ाई तारे भगताने रखज के लिड़ब दो दो दखब दो के लिड़ दो राच दो कर दो कर दो कर दो कर दो और गली-गली में शोर मचा है गली-गली में हल्ला यश्दा माने जाया देखो प्याराता एक लल्ला अब लल्ला हुआ है मैं भजन गा रही हूँ आप सब क्या करेंगे हां नाचेंगे तो उठाइए पुरे-पुरे हाथ कैसे ओ बल्ले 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 अधाई सारे भगताने बल्ले बल्ले बधाई सारे भगताने गली-गली में शोर मचा है गली-गली में हल्ला बल्ले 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 बधाई सारे भगताने बल्ले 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 बधाई सारे भगताने बल्ले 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 अधाई सारे भागताने हुआ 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 है हुआ है हुआ है वाई घोपिया कहती है वो चोरी से चुपके से वो मेरे घर में पीछे से मांखन चोर आया वो चोरी से चुपके से वो मेरे घर में पीछे से मांखन चोर आया वो मांखन चोर आया वो मांखन चोर आया अजया याई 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 और अब देखीए किसी बच्छे का जन्म होता है इफस्पहोता है हम सबीं जाते हैं जाकर गिफ्स देते हैं पच्छे को आशिरवात देते हैं अब हाँ वाल वाल हरो प्रज्वा सी सवार को क्या पना हो भगवान है वो भी आशिरवात 10 कैसे जी ओ शाम लाला जी ओ शाम लाला दिली तेरी पकडी रंग काला हो गया की हो गया तो खोल में हलला मैया ये शुदानी जन्मा है लला रंदे बाबा बजाए दे कुछाल भी रज में लड़ुआ बढ़े रंदे बाबा बजाए दे कुछाव दे रज में लड़ुआ बढ़े अज़ बाबा बजाए रेको तार की रच में लगा बजे भूपया दी हो गया दो पूल में हल्ला मैया या शोदानी जन्मा है लगा अज़ बाबा बजाए रेको तारे अज़ बाबा बजाए रेको तार की रच में लगा बजे स्रीया आज़े आईए एक ऐसा भजन जो यहां सब को आता होगा बड़े से बड़े को, छोटे से छोटे को, बच्चों को सब को छोटी छोटी गई आँ छोटे छोटी गई आँ छोटे छोटे गवाल छोटे सो, छोटे सो, छोटे सो मेरो मतने को पारा आईए जन मुझ सब हर बार बनाते हैं जैसे जनम दिन हुआ कि अ किसी बच्चे के जनम दिन में जातें तो क्या कहते उसे आज के समय पर क्या कहते हैं है फ्यू वर्डे है न वाइए भगवान को भी कन आते हर तरीके से इस्वर प्रज में भी जैसे मना लिया चाथ सारी क्रूप में बल्ले बल्ले भी कर लिया अब जैसे हर बच्चे को बोलते वैसे भी खरके देखते कैसे बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये काए तुम जीओ हजारो साल ये मेरी है आरियू तुम दियो हजारो साल ये मेरी ये यार दियो अपी बादेगु प्रिष्ञा, अपी बादेगु प्रिष्क। Happy birthday to you Happy birthday to Krishna Happy birthday to you Happy birthday to you अज़ के आनन्त की यहो कफूर गौरं करुनावतारं संसार सारं मुझ गिंद्र हारं सदाव संस्दम फिर्दियार्वित्य बवं भवानी सही चम्रवां की सीरिभाग्वत भगवान की है आरिती पाप्यों को पाप से हैतार यह ज़िए कुम्र क्याती है मुझ गौरं गौर्वत भवान की है आरिती आप्यों को पाप से हैतार यह ज़िए नमर क्याती है मुंद्र काती है पंजम में दिलाल, नव झूटिक गाने वाला आप्यों को पार शिर्पाओत भणाने की है आईरे हांप्यों पोपात संवे आती बेते पांग दूब लिए बतना में अर्दन सोन ये सन्दची जबावार सनीन वातों कम्डाहे वादा हरु दर्च कराने वादा ये सुट कर्नी ये धुक हर्ती Commissioner सिर में दूसुद दर्प कि लग गे आप यूको पाप से लग आज़िCK है आर जीये हां पिल फोपा किसे गार दी ये मचुर बोल जट्ट जड़नाई मज़नाने बाला ये मचुर बोल जबस्ट बोल जड़नमान को गनाने वाला ये गड़ी मोगनाने वाला सिरी नाम यही घंड शाम यही किसी राम यही खर जाम यही तब की वही माठी कान की तिरे बाग मत बगवान की है आर दी आप योग कोपा कसे है जार दी तिरे बाग मत बगवान की है आर दी तिरे बाग मत बगवान की है आर दी तिरे बाग मत बगवान की है आर दी